Good morning future chartered accountants. क्या मेरी आवाज क्लियर आ रही है? Good morning, good morning Imran, Manish, Saurabh, good morning, good Neha, good morning, good morning all of you. Okay, yes sir. So welcome to CA intermediate. आज आप लोग का पहला दिन, आप जल्दी से अपने अपने नाम बताएंगे। Yes, Manish, Gaurang, okay, Rajat, yes, good morning, good morning, yes. तो, अ, हम लोग शुरू करते हैं हमारा पहला पेपर सीए इंटरमीडिएट का, दैट इज एडवांस अकाउंटिंग। सो आप लोगों के इस सिलेबस में पहले आज हम लोग बैकग्राउंड के बारे में बात करें कि आप लोगों का, yes, good morning Parmesh, Vijay, good morning Rajesh, good morning, good morning Lakshya, Prachi, good morning, good morning all of you, once again good morning all of you. अब ध्यान से बेटा कि जो पहला पेपर है आप लोगों का, दैट इज एडवांस अकाउंटिंग। अब उसमें काफी चेंजेस आ चुके, जैसे कि आप लोग को पता है पहले दो पेपर होत-, हुआ करते थे इंटर में अकाउंट्स के, अकाउंटिंग और एडवांस अकाउंटिंग। अब वो एक ही पेपर है हम लोगों का, that is advance accounting. Yes Gagan, good morning, good morning, good morning all of you. Okay, so आप अभी मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, इसकी पीडीएफ आप लोगों को अपलोड कर दी जाएगी, तो आपको मैं समझा दूंगा किस तरीके से हमारा डेली के नोट्स कैसे बनाना है, आपको कौन-कौन सा मटेरियल आप लोगों को मिलेगा, और कुछ लोगों को शायद बुक्स आ भी गई होंगी, जिनको नहीं आई उनको कुछ दिन में वो आ जाएंगी। और जो मेरे डेली हैंड रिटन नोट्स रहेंगे वो आप लोगों को गूगल ड्राइव पे शेयर करे जाएंगे, साथ में लिखना भी रहेगा आप लोगों को, और गूगल ड्राइव पे भी साथ में शेयर करे जाएंगे। तो मैं एक एक चीज़ सारी डिस्कस करूंगा, अब आप वो मेरी बातों को सुनते जाएंगे। Yes, good morning Ashish. So आप लोगों का सीए इंटरमीडिएट लेवल का paper one, paper one that is advanced accounting, advanced accounting आज हम लोगों का डे वन। अब हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर आप लोगों का है, हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर है आप लोगों का। और इसके सिलेबस की अगर हम लोग बात करें तो आपको अभी लिखना कुछ नहीं है, सिर्फ मेरी बात आपको ध्यान से सुनना है। मैं आपको बताऊंगा कब लिखना है, कैसे लिखना है, सारी चीज एक्सप्लेन करूंगा। अब आपको ध्यान से मेरी बात सुनते जाना है आप लोगों को। ओके, ये सिलेबस आप लोगों का दो पार्ट में, अगर हम लोग इसको यहाँ पे देखें तो एक कंपनीज अकाउंट हो गया है और कुछ कंपनी मेजर यहाँ पे कंपनी अकाउंट, एक आध चैप्टर कोई और दूसरा भी रहेगा। और दूसरा जो पार्ट आपके सिलेबस का, that is accounting standard, accounting standards. अब कंपनीज अकाउंट में पहले बहुत से चैप्टर्स हुआ करते थे आप लोगों को, लेकिन अभी काफी चैप्टर उन लोगों ने हटा दिए और कुछ हटा दिए, कुछ यहां से फाउंडेशन लेवल पे चले गए। ओके, अब आप लोगों के साथ क्या हुआ, अभी फाउंडेशन में आपने वाले नहीं पढ़ोगे वो चैप्टर्स। अब आप लोग क्योंकि न्यू कोर्स का फाउंडेशन का एग्जाम होने का है ना, और वो आपने इस कोर्स उसमें जो चैप्टर्स यहाँ के आपके इंटर लेवल के कुछ फाउंडेशन के कुछ कोर्स कुछ चैप्टर्स कहाँ चले गए, इंटर लेवल के फाउंडेशन लेवल पे चले गए कंपनीज अकाउंट के, और कुछ चैप्टर उन लोगों ने हटा दिए। तो कुछ चैप्टर्स आप लोगों को अभी भी सिलेबस में, वो कौन से चैप्टर्स है आप लोगों के, buyback of first, buyback of securities, second financial statement of company, financial statement of company, third amalgamation, amalgamation of companies, fourth internal reconstruction, fifth cash flow statement, cash flow statement. एक और आप कह सकते हैं कंपनीज अकाउंट्स एंड अदर, क्योंकि ब्रांच है, एक चैप्टर आपका ब्रांच अकाउंट। सो ये सिर्फ हम लोग को छह चैप्टर्स यहाँ पे पढ़ना रहेगा। कितने चैप्टर कंपनीज अकाउंट हमारे? छह चैप्टर जो हम लोग को कंपनीज अकाउंट में यहाँ पे पढ़ना है। लेकिन उसके अलावा जो बहुत कुछ पढ़ना है that is accounting standard. So accounting standard पहले कुछ हुआ करते थे आप लोगों के इंटर लेवल पे, तो ग्रुप वन में कुछ हुआ करते थे, ग्रुप टू में कुछ हुआ करते थे, तो भी पूरे नहीं थे, पूरे नहीं थे। और वो सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आप लोगों के सिलेबस में आ चुके। सो इसमें हम लोग पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन, पहले इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, फिर हम एक चैप्टर पढ़ेंगे दैट इज फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क, और उसके बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो आप लोगों के सिलेबस में है। वैसे तो इंस्टीट्यूट ने टोटल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 से लेके 29 तक है, ठीक है, 29 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, लेकिन उसमें से दो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है दैट इज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 6 एंड 8 जो है वो एबॉलिश हो गया, वो अब नहीं रहे, वो अब नहीं रहे। इसीलिए अगर इफेक्टिवली देखा जाए तो आप लोगों को 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हम लोग को पढ़ना है, क्योंकि 29 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से दो एबॉलिश हो गए, तो अगर हम लोग देखा जाए तो हम लोग को पढ़ना कितना रहेगा 27, क्योंकि 29 में से दो नहीं रहे अब तो 27। तो यहाँ पे हम लोगों को 6 चैप्टर पढ़ना है कंपनीज अकाउंट एंड अदर्स में। और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाले पोर्शन में हम लोग देखें तो 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ना है, और वो 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अलावा दो और चैप्टर है, जैसे कि यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और फ्रेमवर्क। तो ये इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और फ्रेमवर्क, ये दो चैप्टर और 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टोटल। तो यहाँ पे हम लोग इसको चैप्टर वाइज अगर मैं कहूँ तो 29 चैप्टर्स पढ़ना है। अब घबराना मत कि सर 29 चैप्टर्स है, हाँ 29 चैप्टर्स जरूर है, लेकिन सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत बड़े नहीं होते। अब कुछ छोटे, कुछ एवरेज है और कुछ बड़े अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी। लेकिन आपको भी मैं मटेरियल के बारे में आगे बताऊंगा। जो मटेरियल आपको प्रोवाइड करा जाएगा, दो बुक रहेंगी, एक कंपनीज अकाउंट की और एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की। ऑब्वियसली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत है, सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, और किस तरीके के नोट्स है मैं आपको बताऊंगा, सारी चीजें भी डिस्कस करूंगा। इसीलिए आप लोग की अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बुक भी बड़ी है, वो अराउंड 599 पेजेस कुछ है, जो फाइव नाइन्टी, फाइव नाइन्टी अराउंड कुछ पेजेस है उसमें। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बुक भी आपकी काफी बड़ी, मैं सारी चीज उसके बारे में बात करूंगा अभी आपसे आगे। अब ये रही हमारे सिलेबस के बारे में। सिलेबस बहुत अच्छा हो गया हम लोग का CA Inter लेवल पे एडवांस अकाउंटिंग का, क्योंकि पहले ऐसा हुआ करता था कि बहुत सिंपल सिंपल चैप्टर्स भी हुआ करते थे। तो आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो फाउंडेशन क्लियर करके अभी आए होंगे, और कुछ स्टूडेंट ऐसे भी रहते जो डायरेक्ट एंट्री के थ्रू CA Inter लेवल पे आते। तो जब भी हम लोग इंटर लेवल पे क्लास शुरू करते थे तो बड़ा आसान होता था, क्योंकि इसमें पहले बहुत से इजी चैप्टर्स भी थे। जैसे अगर मैं यहाँ पे कहूँ तो पहले जैसे हायर परचेज एक चैप्टर हुआ करता था, profit prior to incorporation, bonus and right issue, redemption of preference shares, redemption of debenture. तो काफी इजी इजी चैप्टर्स थे जो अब आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है, क्योंकि उसमें से कुछ इजी चैप्टर्स आपके फाउंडेशन लेवल पे चले गए और कुछ चैप्टर्स सीए इंस्टीट्यूट ने हटा ली।
तो जो अच्छे अच्छे दिग्गज दिग्गज चैप्टर्स थे वो आप लोग अब सिर्फ CA inter लेवल पे। और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी पहले ऐसा हुआ करता था कि जनरली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को आखिरी में पढ़ाया कर जाते थे, क्योंकि बहुत अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं होते थे, दो पेपर होते थे अकाउंट्स के, अकाउंट्स वन और अकाउंट्स टू, अकाउंटिंग और एडवांस अकाउंटिंग, ऐसे दो अलग अलग पेपर होते थे। अब जब दो पेपर हम लोग के अलग होते थे तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी बटे हुए थे, कुछ ग्रुप वन में थे पहले और कुछ ग्रुप टू में थे, और वो भी सारे नहीं थे, थोड़े से थोड़े से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते। ग्रुप वन में मुझे ख्याल है आठ नौ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते थे, तो सिर्फ आठ नौ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ाना होता था ग्रुप वन में, कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ग्रुप टू में हुआ करते थे। तो वो ग्रुप वन जब पढ़ाते थे तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को आखिरी में कवर करते थे, क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल होता है वो। सो, अब उसमें अब आपके CA inter लेवल में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही सारे के सारे हो गए, और जो इजी चैप्टर्स थे वो इजी चैप्टर्स आपके इंस्टीट्यूट ने हटा दी। वैसे अभी भी सारा का सारा इजी ही है, हम लोग इस तरीके से पढ़ेंगे उसको, एक एक चीज हम लोग अच्छे से समझेंगे और आसान ही रहेगा, लेकिन बहुत इजी चैप्टर्स जो थे वो अब आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं रहे। अब आगे हम लोग देखते हैं कि पैटर्न, वैसे भी सीए इंटरमीडिएट की न्यू सिलेबस के हिसाब से कोई भी एग्जाम नहीं हुए, लेकिन हम लोग देखते हैं कि क्या पैटर्न एग्जामिनेशन में एक्सपेक्टेड है, जो मुझे लगता है कि वैसा पैटर्न इंस्टीट्यूट पूछ सकती है, उसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। अब हम लोग उस पैटर्न पे आए, लेकिन क्या तरीका हो सकता है मार्क का, मैं बोलूं कि कंपनीज अकाउंट के पोर्शन से कितना आ सकता है और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से अगर हम लोग देखें तो कितना आ सकता है। सो, कुछ इंस्टीट्यूट के जब ये सिलेबस आ रहा था, आने के पहले बहुत शोर था, तो जब इंस्टीट्यूट का कुछ वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स थे या बहुत सारी चीज़ें थी कि सिलेबस में से क्यों चैप्टर्स हटाए गए जो पहले थे, उसका रीज़न क्या है, तो डॉक्यूमेंट्स वो सारे मैं एक बार गो थ्रू करता हूँ, उसमें मार्किंग भी दी थी क्या एक्सपेक्टेड है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का वेटेज बहुत है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का वेटेज बहुत है। तो वहां पे मैंने ऑब्जर्व किया था कि आप लोगों को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मुझे ऐसा लगता है कि अराउंड सिक्सटी से सिक्सटी फाइव मार्क्स तक के एग्जामिनेशन में इंस्टीट्यूट पूछ सकती है। सिक्सटी से सिक्सटी फाइव मार्क्स तक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे आपका पेपर आ सकता है। ओके, सिक्सटी से सिक्सटी फाइव मार्क्स, तो ये आपका कवर करता है सिक्सटी से सिक्सटी फाइव मार्क्स एक्सपेक्टेड है, और ये आपका थर्टी फाइव से फोर्टी मार्क्स एक्सपेक्टेड है कंपनीज अकाउंट पे पूछे हो। ओके, ये हो सकता है कि आप लोगों का ये फोर्टी, फोर्टी फाइव हो जाए, है ना, ये आपका फिफ्टी फाइव, सिक्सटी मार्क्स हो जाए, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ज्यादा वेटेज मुझे लगता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का ही रहेगा। इनफैक्ट जो आप ये छह चैप्टर देख रहे हो, ये छह चैप्टर में से भी ऐसे दो चैप्टर्स है जो हम लोगों के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से ही रिलेटेड है। इंस्टीट्यूट ने अपने मटेरियल में आप लोगों को वो दो चैप्टर को अलग से एक फुल फ्लेज चैप्टर उसने रखा, इसलिए हम लोग भी वैसे ही करें, क्योंकि छह में से जो अमलगमेशन ऑफ कंपनीज और कैश फ्लो स्टेटमेंट है वो खुद एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। Accounting standard three cash flow statement और accounting standard fourteen amalgamation of companies, वो खुद एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। तो इंस्टीट्यूट ने उसको लेकिन एक सेपरेट चैप्टर अपने सिलेबस में रखा है, तो इसीलिए हम लोग भी उसे एक सेपरेट चैप्टर की तरह ही ट्रीट करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप 29 चैप्टर्स बोल रहा हूँ, वैसे तो 29 से दो हम एक इंट्रोडक्शन और एक फ्रेमवर्क, ये दो चैप्टर को हटा दो तो इफेक्टिवली 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, उसमें से भी दो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे रहेंगे जो हम लोग यहीं पे पढ़ लेंगे, कम अमलगमेशन और कैश फ्लो स्टेटमेंट। ये रही हम लोग के सिलेबस के बारे में जो आपके CA inter लेवल के एडवांस अकाउंटिंग पेपर में है। अब एग्जामिनेशन तो CA inter की ये न्यू सिलेबस में हुई नहीं, तो क्या पैटर्न हो सकता है एग्जामिनेशन में, उसको आप बहुत ध्यान से समझेंगे। जो मुझे लगता है एक्सपेक्टेड है कि वैसा पैटर्न इंस्टीट्यूट अपने पेपर में पूछ सकती है। सो पैटर्न के बारे में अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, सो यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने अभी जब अपना एफएक्यू जो इश्यू करी थी न्यू सिलेबस के आए बाद, तो उन लोगों ने कहे थे कि अब CA inter लेवल पे छह पेपर हो गए और छह पेपर में आप लोगों का थर्टी मार्क्स के एमसीक्यूज रहेंगे। सो आप लोगों का मुझे लगता है कि क्वेश्चन नंबर वन जो रहेगा वो लोग कंपलसरी पूछेंगे। पहले भी ऐसा हुआ करता था कि क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी रहता था, क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी रहता था, लेकिन पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे क्वेश्चन आते थे, लेकिन उन लोगों ने जैसे कि एमसीक्यूज थर्टी मार्क्स से कंपलसरी करे, अगर आप एफएक्यूज देखो, ये सी इंस्टीट्यूट के एफएक्यू है, तो उन्होंने कहा what is the examination pattern in intermediate examination. So there will be thirty marks, thirty thirty percent thirty marks case scenario और case study based MCQ, 70% descriptive question in all the six papers, in all the six paper of intermediate examination. मतलब पूरे के पूरे छह पेपर, हर पेपर में आपको थर्टी मार्क्स का अब क्या हो गया, एमसीक्यू हो गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि एग्जामिनेशन में इंस्टीट्यूट हो सकता है आपको कि क्वेश्चन नंबर वन, और ये एक्सपेक्टेड है, मैं पहले ही कह रहा हूँ, ये जो पैटर्न है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है कि वो थर्टी मार्क यहाँ पे आपको कंपलसरी हो सकता है, इस किस पे पूछे, एमसी एमसीक्यूज पे वो आपको क्वेश्चन पूछे। अब ये इंपॉर्टेंट है कि हम लोगों ने जैसे यहाँ पे थर्टी मार्क्स इस पे पूछे हो, अब ये थर्टी मार्क्स के जो एमसीक्यू है वो हो सकता है कि आपको जो आपका सिलेबस जो है एक कंपनीज अकाउंट वाला पोर्शन है और एक आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाला, तो हो सकता है कि सी इंस्टीट्यूट जब आपसे ये थर्टी मार्क्स के एमसीक्यूज पूछे तो वो आप लोगों को थर्टी मार्क्स के जो एमसीक्यू पूछ रही है उसमें कुछ कंपनीज अकाउंट के एमसीक्यूज पूछे और कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के। तो ये क्वेश्चन आपके कंपनी अकाउंट पे आ सकते हैं एमसीक्यूज, और ये हो सकता है कि आपको ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे एमसीक्यूज पूछे। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि पहले बड़े सिंपल से एमसीक्यूज हुआ करते थे, उसमें उन्होंने क्वेश्चन पूछे और आपको चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को चूज करना है। लेकिन अब ये एमसीक्यूज मुझे लगता है कि और इंटरेस्टिंग इसलिए हो गए क्योंकि यहाँ पे उन्होंने लिखे, अगर अच्छे से पढ़े इंस्टीट्यूट ने जो यहाँ पे इश्यू करी अपने एफएक्यू, उसमें कहा कि thirty percent of thirty percent of case scenario और case study based MCQs. What is case scenario और केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज का मतलब क्या होता है? क्या मतलब है इसका कि आपको वो एमसीक्यू पूछेंगे तो हो सकता है कि आप लोगों को कि वो एक सिचुएशन दे, एक सिचुएशन दे। और इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं, जो इंटरनेशनल एग्जामिनेशन होती है उसमें मैंने ऑब्जर्व किया था कुछ एग्जामिनेशन, वो इस तरह के क्वेश्चंस पूछते और वही पैटर्न इंस्टीट्यूट भी हो सकता है कि आप लोग का जब पहला पेपर यहाँ पे हो न्यू सिलेबस का, तो हो सकता है कि इंस्टीट्यूट वैसा ही क्वेश्चन वहां पे इसमें पूछे। और उन्होंने कहा भी है कि केस सिनारियो और case study, what is this case scenario and case study, कि हो सकता है कि आपको उन्होंने एक पैरा दे दिए और बहुत इंटरेस्टिंग हो गया कि उन्होंने आपको एक पैरा दे दिया और उसमें क्या कहा उन्होंने, यहाँ पे आपने एक पैरा दिए और उसमें सिचुएशन दी कि एबीसीडी कंपनी है सपोज, और वो एबीसी कंपनी के ये डायरेक्टर है, ये सिचुएशन है उन लोग के, फॉर एग्जांपल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता हूँ कि उन्होंने इन्वेंट्री का वैल्यूएशन इस तरीके से करे, या प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जिसको आप फाउंडेशन लेवल पर फिक्स एसेट के नाम से बुलाया करते थे, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, अलग अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हो सकता है कि आपको पैराग्राफ में वो कुछ इंफॉर्मेशन दे, कुछ सिचुएशन दे और आपको फिर वहां पे एमसीक्यूज उसके नीचे पूछे कि बताओ कि इस सिचुएशन में उन्होंने सही करे या यस और नो, या तो फिर आपको वहां पे उन्होंने अमाउंट पूछे कि ये सही है, इसमें से करेक्ट अमाउंट क्या, उसमें चार ऑप्शन दिए। आई मीन टू से कि हो सकता है कि एक पैराग्राफ दे और उसी पैरा पे आपको पांच एमसीक्यू, एग्जांपल कह रहा हूं कि पांच एमसीक्यू फॉर एग्जांपल नीचे पूछ लिए, आपको पैरा पढ़ना है और सोचना है पैराग्राफ पढ़ के कि भाई ये पैराग्राफ कौन कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इसमें इफेक्ट हो रहे, कौन कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे में बात कर रहा है। और जब आप नीचे एमसीक्यूज पढ़ोगे तो आपको ध्यान में रखते हुए फिर उसके जवाब आपको देना रहेगा। और मुझे बहुत पॉसिबिलिटी लगती है कि इंस्टीट्यूट ऐसा कर सकती है, क्योंकि जो इंटरनेशनल एग्जामिनेशन कुछ होती है वहां पे मैंने ऑब्जर्व किया था कि जब वो पूछते थे उन लोग का पैटर्न ऐसे ही होता था, केस स्टडी बेस रहता था। तो इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट भी हमारी अब उस तरफ ज्यादा हो रही है। अगर आप यहाँ पर अगर देखेंगे इंस्टीट्यूट का ही प्रोस्पेक्टस जो उन्होंने इश्यू करे थे आप लोगों का, तो इस प्रोस्पेक्टस में उन्होंने बोले आपको जो advance accounting group one C inter का पेपर पहला आपका एडवांस अकाउंटिंग में आपका comprehension and knowledge base five to fifteen percent, लेकिन एनालिसिस एंड एप्लीकेशन के ऊपर पेपर वो बोल रहे कि eighty five पर eighty five to ninety five percent analysis और एप्लीकेशन बेस्ड पेपर हो गया। तो बहुत इंटरेस्टिंग हो गया। केस स्टडी में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अकाउंट्स में भी आपको आए।
सिचुएशन देंगे और उसके बेसिस पे आपको वो क्वेश्चंस पूछेंगे, उसके आंसर्स आपको देना रहेगा। तो हो सकता है कि इंस्टीट्यूट आपको सिंपल एमसीक्यूज पूछ ले, ये कभी ऐसा भी हो सकता है कि केस स्टडी बेस्ड दे, सिचुएशन दे रही है और उस सिचुएशन के ऊपर आपको वो क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, आपको पैरा पढ़ना है, प्रॉपर उसको एनालाइज करना है और फिर उसके हिसाब से आपको आंसर्स लिखना रहेगा। तो इस तरह के भी एमसीक्यूज आ सकते हैं, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ including, including case study base, case study base, okay, MCQs. तो ये एक इंस्टीट्यूट आपसे पूछ सकती। अब 30 मार्क्स तो आपके हो गए किसके ऊपर, एमसीक्यूज के ऊपर। तो वो इंस्टीट्यूट ने बोला ये पूछेंगे, तो मुझे लगता है कि कंपलसरी वाले इसमें वो पूछेंगे। अब बचे 70 मार्क्स, तो अब 70 मार्क्स की हम लोग बात करें तो 70 मार्क्स जो उसमें टोटल आपके रिमेनिंग, मैं लिखता हूं यहाँ पे रिमेनिंग 6 क्वेश्चंस, मतलब रिमेनिंग 6 क्वेश्चन समझना, मैंने टोटल 6 क्वेश्चंस नहीं कहा, रिमेनिंग 6 क्वेश्चन मतलब टोटल क्वेश्चंस आपके 7 हो गए। पहला एमसीक्यू 30 मार्क्स के और जो रिमेनिंग 6 क्वेश्चन है उसमें आपको इंस्टीट्यूट हो सकता है कि ऑप्शन दे दे, आपको क्या दे दे, वो ऑप्शन दे और कहे कि उसमें से आप सॉल्व करो any five, any five questions out of 6, मतलब 6 में से आप कोई 5 क्वेश्चन सॉल्व करो। तो एक क्वेश्चन उन्होंने क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी कर दी 30 मार्क्स का एमसीक्यू और एक्सपेक्टेड है मैं कह रहा हूं, और आपको बचे हुए 70 मार्क्स जो रहे, ये कितने आपके मार्क्स हो रहे टोटल 70 मार्क्स के, 70 मार्क्स के। तो 6 क्वेश्चन दिए, 6 में से बोले 5 करो, तो एक क्वेश्चन कितने का होगा, अगर आप 70 डिवाइडेड बाय 5 करते हो तो आता है 14। इसका मतलब आपको इंस्टीट्यूट यहाँ पे जो आपको 5 क्वेश्चन, 6 में से 5 क्वेश्चन करना रहेगा आपको, ओके। तो वो आप लोगों का रहेगा question number, question number 2, question number 3, question number 4, question number 5, question number 6 और आपका क्वेश्चन नंबर 7। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे टोटल 6 क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 आपका यहाँ पे आ गया और सेकंड से लेके 7 तक यहाँ पे। अब ये जो 6 में से हम लोगों को करना कितना है, 5, तो एक क्वेश्चन मैंने बोला 14 मार्क्स का, तो 14 मार्क्स का एक क्वेश्चन आपका आ रहा है और 5 क्वेश्चन करना रहेगा, तो ये आपका हो जाता है 70 मार्क्स। तो ये 70 मार्क्स का पेपर हो गया और ये आपका 30 मार्क्स का, इस तरह के 100 मार्क्स का पेपर इंस्टीट्यूट पूछ सके।
अब ये जो 70 मार्क्स का पेपर है, मैं कह रहा हूँ कि एक एक्सपेक्टेड है कि एक क्वेश्चन आपको 14 मार्क्स है, लेकिन जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा क्वेश्चन 40 मार्क्स का ही रहे। वो कॉम्बिनेशन हो सकता है कि आपसे वो पूछ ले सेवन सेवन मार्क्स के, इस तरह का कॉम्बिनेशन पूछ ले कि दो क्वेश्चन पूछे ए और बी करके दे दिए, एक उन्होंने सेवन मार्क्स का पूछे, दूसरा सेवन मार्क्स का पूछ लिया, या वो कॉम्बिनेशन हो सकता है एक पूरा का पूरा आपको उन्होंने फोर्टीन मार्क्स का पूछ लिया, ऐसा भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि इंस्टीट्यूट पूछे आपको एक टेन मार्क्स का, एक फोर मार्क्स का, वो कोई भी कॉम्बिनेशन हो सकता है। टोटल एक क्वेश्चन मुझे लगता है कि फोर्टीन मार्क्स का होगा। पांच क्वेश्चन हो गए आपके कितने, सेवेंटी मार्क्स के हो गए। तो सेवेंटी मार्क्स के पांच क्वेश्चन और इधर एमसीक्यू आपका कितना, थर्टी मार्क्स का, तो टोटल इस तरीके से आपका हो गया हंड्रेड मार्क्स का। अब क्या हो गया यहाँ पे कि ये पेपर में क्या स्कोरिंग करना आसान है, मेहनत तो लगेगी, मेहनत लगेगी और उसमें अपने को हर चीज बहुत अच्छे से पढ़ना है। अब यहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड स्पेशली 70 मार्क्स, यहाँ पे 70 मुझे जो लगता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 60 से 65 मार्क्स पे क्वेश्चन इंक्लूडिंग एमसीक्यूज और दूसरा मिला के भी, डिस्क्रिप्टिव मिला के भी मुझको लगता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 60 से 65 मार्क्स का है। और बचे हुए चैप्टर्स भी हमको बहुत अच्छे से पढ़ना है जो आपके कंपनीज अकाउंट के। टोटल ये हमारा 100 मार्क्स का पेपर। अब आपके लिए भी चैलेंजिंग हो गया है क्योंकि जो पहले शुरुआत जो होती थी बड़ी इजी चैप्टर से होती थी इंटर की, वो एक इंश्योरेंस क्लेम करके एक चैप्टर था पहले, बड़ा आसान चैप्टर था, उससे शुरू करते थे। लेकिन अब ये चैप्टर्स जो होंगे मोस्ट प्रोबेबली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से शुरू होंगे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से शुरू होंगे। मैं आपको आगे बताऊंगा कैसे, किस तरीके से आपको पढ़ना रहेगा, सारी चीजें बुक्स के बारे में भी अभी मैं आपसे कहूंगा। लेकिन आपको भी बड़ा ही ऑनेस्ट रहना है और एक डिसिप्लिन रहेगा वो रखना बहुत जरूरी है। जैसे सुबह सात बजे क्लास हमारी रहती है, सो सात बजे सुबह आना ही है आप लोगों को। अगर आप लाइव देख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, उसमें एक डिसिप्लिन मेंटेन रहता है, तो आप उसका बैकलॉग मत रखा करिए, उसको प्रॉपर सुबह सात बजे उठे और क्लास करे लाइव, वो बेहतर होता है। लेकिन अगर आप गूगल ड्राइव फॉर्मेट में देख रहे हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन उसमें डिसिप्लिन बराबर मेंटेन रखना कि रोज आप एक लेक्चर प्रॉपर उसमें देख रहे हो, तो डिसिप्लिन आपको प्रॉपर मेंटेन रखना। ओके, अब जैसे इसमें अगर मैं कहूँ तो क्या सर हम लोग मार्क्स के बारे में अगर मैं बात करूं कि 90 प्लस लाना क्या पॉसिबल है, मुझे लगता है पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि जो 30 मार्क्स के एमसीक्यूज है उसमें आपको 30 से 30 आउट ऑफ 30 स्कोर करना है, बचा कितना 70 मार्क्स। अब वो 70 में आपको 60 अगर आप क्रॉस कर लेते हो, 60 अगर आप क्रॉस कर लेते हो तो 60 plus 30 that is 90। At least you can cross seven, at least you can cross 80। अगर आप 30 आउट ऑफ 30 एमसीक्यूज में स्कोर करते हो और बचे हुए 70 में से 50 भी कर लेते हो तो आप 80 टच कर लोगे। बस आप लोगों को क्या करना उसमें मेहनत, जि, जिस तरीके मैं जो कह रहा हूं, जो कह रहा हूं बस उसको आपको फॉलो करना है। जो मैंने कहा जो होमवर्क है आपको उसको होमवर्क करना रहेगा, बस जो चीज मैं कह रहा हूँ उसको प्रॉपर फॉलो करना रहेगा। ओके, अब हम आते हैं कि स्टडी मटेरियल के मैं आता हूँ कि किस तरीके आपको मटेरियल प्रोवाइड, कुछ बच्चों को बुक्स शायद मिल गएंगे, कुछ लोगों को कुछ दिन में मिल जाएंगी, डोंट वरी। और जो चैप्टर मैं आज शुरू करूंगा, आपके पास अगर नोट्स नहीं है तो मैं गूगल ड्राइव का, गूगल ड्राइव पे अभी उसको मैं शेयर भी कर दूंगा फर्स्ट चैप्टर को, डोंट वरी, जस्ट आप अपनी मेरी बात ध्यान से आप सुनते जाएंगे। ओके, अब यहाँ पे हम लोग अगर देखें स्टडी मटेरियल के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो जो आपको प्रोवाइड करा जाएगा ये स्टडी मटेरियल में आप लोगों को दो बुक्स दी जाएंगी। कितनी बुक? दो बुक्स। कौन सी दो बुक? एक जैसे मैंने आपसे कहा कि कंपनी अकाउंट्स की बुक है और दूसरी है आप लोगों की अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे, दूसरी आप लोगों की अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे। और आई एम वेरी हैप्पी कि सीए इंस्टीट्यूट ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पूरे के पूरे CA Inter लेवल पे ला दी। बहुत and I am very happy to say that कि मैंने ये सीए एक बार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब सीए बना था, जब सीए फाइनल में हुआ करता था हम लोग के वक्त, तो जब सीए फाइनल में पढ़ा उसके बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे इंटरनेशनल एग्जामिनेशन होती है इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के ऊपर। सो वो 2017 या 16 में मैंने उसको क्लियर किया। उसी के बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कर पे एक आप फाइनल में पढ़ोगे इंडियस करके, that is also related to accounting standard, उसकी एग्जामिनेशन हमारी सीए इंस्टीट्यूट कंडक्ट कराती है ओनली फॉर चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो वो एग्जामिनेशन भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे मैंने क्लियर किया। आई एम वेरी हैप्पी कि वो अब आप लोग का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक मेजर पोर्शन आपके CA Inter का सिलेबस का हो गया है। तो यहाँ पे जो आपकी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा जाएगा उसमें दो बुक्स दी जाएंगी, एक बुक आपकी कंपनी कंपनीज अकाउंट की रहेंगी और दूसरी बुक आपकी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की रहेंगी। लेकिन जब आप हर चैप्टर करोगे, और इसीलिए आप लोग ना मटेरियल के बारे में भी कहो तो आपकी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बुक 590 पेजेस या 600 पेजेस की बुक है, उसके बारे में भी मैं कहूंगा आपको। और जो कंपनीज अकाउंट की बुक है वो आप लोग के अराउंड 280 टू 90 पेजेस की वो बुक होंगी। ओके, सो टोटल देखा जाए तो सर 800 900 पेजेस की बुक, हाँ उसमें बहुत सी चीजें मैं आपको लिखाऊंगा अभी, डोंट वरी, अभी मैं आपको बताता हूँ। अब हर चैप्टर का पैटर्न कैसा हो जब आप देखोगे, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हर चैप्टर में पहले मैं आप लोगों को कंसेप्ट के बारे में बात करूं। सबसे पहले चैप्टर शुरू ही कंसेप्ट पे होगा, काफी देर बहुत देर उसके कंसेप्ट के बारे में हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। तो हम लोग उसको बुलाएंगे कंसेप्ट बिल्डर के नाम से। ये कंसेप्ट बिल्डर में ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है, हमेशा मैं फाउंडेशन लेवल पे भी बोलता हूँ। तो हर चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट लेक्चर कौन सा होता है, पहला वाला, कि उसमें कंसेप्ट के बारे में बात होती है, तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो कंसेप्ट बिल्डर, और उसमें मैं बहुत सारे यहाँ पे ही विथ इलस्ट्रेशन, with illustration and examples. बहुत से एग्जाम्पल्स हम लोग वहां पे लेंगे। ओके, अब आपको यहाँ पे कुछ जगहों पे लिखा हुआ है और कुछ जगह पे आपके मटेरियल में ब्लैंक पेजेस दिए हुए intentionally, blank pages given in book where you have to write it with me. मैं बोलूंगा आपको लिखना तो आपको लिखना वो रहेगा। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे आप लोगों का ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बुक है, तो आपके शुरुआत के कुछ पेजेस जैसे यहाँ पे, just give me one minute, okay, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे ये आपका एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, accounting standard one disclosure of accounting policy. तो ये एक चैप्टर हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसमें ब्लैंक पेज आपको यहाँ पे दिया, तो मैं आपको कंसेप्ट एक्सप्लेन करूंगा तो आपको भी ये बुक में कंसेप्ट लिखना रहेगा, ठीक है। आपको मैंने आपने देखी कि सर ये चैप्टर है यहाँ पे A S one example, A S one disclosure of accounting policy chapter. अब जो मैं आपको एक्सप्लेन करूँ आपने यहाँ पे ये लिखी, ये बुक है, ये बुक है आप लोग बुक का हिस्सा, लेकिन आपको इसी बुक में क्या करा गया फिर यहाँ पे बहुत से एग्जाम्पल्स भी दिए। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक कंसेप्ट समझा रहा हूँ, गोइंग कंसर्न। तो गोइंग कंसर्न से रिलेटेड इलस्ट्रेशन यहाँ पे, और उसमें आपको स्पेस यहाँ पे दिया हुआ है जिसमें आपको लिखना रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग ने क्वेश्चन डिस्कस करें, क्या कह रहा है कंसेप्ट के बारे में पहले बात करें, उससे रिलेटेड क्वेश्चन नीचे आपको यहाँ पे दिया हुआ है और वो क्वेश्चन को हम लोग ने फिर यहाँ पे सॉल्व कर। ये वो चीज है जो क्लास में जब मैं कंसेप्ट के बारे में बात करूंगा तो आपको साथ साथ में वो कंसेप्ट मेरे सुनते जाना और उसी के साथ साथ में हम लोग बहुत से इलस्ट्रेशन हम लोग क्लास में सॉल्व करेंगे। ये किसकी बात हो गई, ये हो गई हम लोग के कंसेप्ट के बारे में जब हम बात करें तो हर चैप्टर में ऐसा होगा। हर चैप्टर में सबसे पहले फिर वो चाहे वो कंपनीज अकाउंट हो या फिर चाहे वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो, हर चैप्टर में आपको पहले किसके बारे में बात करी जाएगी, कंसेप्ट के बारे में। उसके बाद मैं आता हूं जो क्वेश्चंस हम लोगों को करना रहेगा, जो क्वेश्चंस हम लोगों को करना रहेगा, ये क्वेश्चंस जो रहेंगे आप लोगों के अलग अलग, मैं बता देता हूं कौन कौन से। एक क्वेश्चन आपका रहेगा जो कि रहेंगे क्लास क्वेश्चंस। तो क्लास क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे ऑब्वियसली, जैसे कि आपको नाम दिख रहा है क्लास क्वेश्चन, तो हम लोग जैसे क्लास में सॉल्व करेंगे। जैसे एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पे, ये रहे आपके क्लास क्वेश्चन। तो आप हेडिंग देख रहे हैं यहाँ पे क्लास क्वेश्चन। तो क्लास में मैं सॉल्व करूंगा तो आप, आपको मेरे साथ साथ आपको करना रहेगा। उसके बाद क्लास में ही हम लोग एमसीक्यूज भी करेंगे। क्लास में हम लोग क्या करेंगे, एमसीक्यूज करेंगे। और उसके बाद कुछ क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने अपने मटेरियल में, मैं आपको भी बताऊंगा, उन लोगों ने थ्योरी क्वेश्चंस भी ऐड करे। मतलब इंस्टीट्यूट के मटेरियल में वहां पे लिखा हुआ है कि ये थ्योरी क्वेश्चन, तो वो थ्योरी क्वेश्चन भी आपके स्टडी मटेरियल में यहाँ पे कवर है, तो थ्योरी क्वेश्चन भी हम लोग करेंगे। तो सिंपल रहेंगे क्योंकि आपने कंसेप्ट समझ लिए तो वो थ्योरी क्वेश्चन और एमसीक्यूज कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे अगर आपको एमसीक्यूज अच्छे से करना है तो इसको समझना बहुत जरूरी, कंसेप्ट को। कंसेप्ट समझ लिए तो एमसीक्यूज बहुत आसान है आपके लिए। और उसके बाद आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन भी दिया जाएगा। हर चैप्टर में आपको क्या रहेगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए रहेंगे। अब ये प्रैक्टिस क्वेश्चंस की इन, मतलब इंटेंशनली मैंने सोल्यूशन आपको वहां दिया। मैं एग्जांपल आपको बताता हूँ। ये बुक है आपकी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। सपोज यहाँ पे कोई प्रैक्टिस क्वेश्चन, प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको फॉर एग्जांपल ये प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ठीक है। अब हर चैप्टर में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए हुए। अब प्रैक्टिस क्वेश्चन जब आपको वहां पे दिए हुए तो ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना रहेगा। मैं आपको बताऊंगा डेली। देखो आज का ये होमवर्क है और आप कल क्लास के पहले होमवर्क करके आना। तो आपको नेक्स्ट डे जब आप क्लास पे आओगे तो आपको ये practice question, suppose for example मैंने क्वेश्चन नंबर वन आपको बोला कि क्वेश्चन नंबर वन कल जब अपनी क्लास होगी, एग्जाम्पल कि ये क्वेश्चन नंबर वन आपने करके आना, तो कल जब क्लास होगी तो ये आप क्वेश्चन नंबर वन करके आओगे। और अगर कोई डाउट रहा तो जो लाइव स्टूडेंट है वो लाइव स्टूडेंट तो यहीं पे पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट रहा तो, और मैं यहाँ पे आपको जवाब दूं। लेकिन जो गूगल ड्राइव वाले स्टूडेंट है, ये पेन ड्राइव वाले जो स्टूडेंट को घबराने की जरूरत नहीं, मेरा एक व्हाट्सएप नंबर है, वो आप आपको बीबी वर्चुअल से आप कांटेक्ट करोगे, दे विल गिव यू, और मैं भी आपको बता दूंगा कि वो व्हाट्सएप नंबर क्या, आप उस पर मुझे जब भी डाउट पूछेंगे आप उस पर डाउट पूछ सकते हैं वहाँ पे, और बच्चा उसी से कनेक्ट रहता है, आप उस पर मेरे को व्हाट्सएप कॉल भी कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई दूंगा। अब ये हमारा प्रैक्टिस क्वेश्चन जो आपको डेली होमवर्क दिया जाएगा। अब यहाँ पे इसका मैंने जानबूझ के इंटेंशनली इसका सोल्यूशन देखोगे तो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, इसका सोल्यूशन यहाँ पे आपको मिल रहा है क्या? इसका सोल्यूशन आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है, ठीक है। अब बोलेंगे सर इसका सोल्यूशन कहाँ देंगे, तो इसका सोल्यूशन आपको गूगल ड्राइव का जो लिंक आया है ना, वहां पे इसकी पीडीएफ अपलोड करी जाएंगी, चैप्टर वाइज पीडीएफ अपलोड। तो आपने क्वेश्चन करे, क्या होता है इसके नीचे पहले मैं सोल्यूशन देता था, लेकिन बच्चे क्या करते थे, जैसे क्वेश्चन है तो इसी के नीचे यहाँ पे सोल्यूशन दे देते थे। तो बच्चे क्या करते थे यहाँ पे कि बच्चे यहाँ पे सोल्यूशन दिया रहता था तो बच्चे यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते थे और वहीं टिक कर देते थे, है ना, उसी को चेकिंग कर चेक करते थे कि वो बराबर आंसर है कि नहीं, और सॉल्व नहीं करते थे। और सॉल्व करते भी थे तो नीचे नजर चली जाती है, अगर सोल्यूशन दिया हुआ तो अपने लगता है क्वेश्चन नीचे सोल्यूशन दिया तो वहां पे नजर चली जाती है, अच्छा अच्छा ये ऐसा है कि तो सिंपल है, लगता सिंपल है अपने को। तो बच्चा खुद से नहीं करता था, ये करता भी था तो एक बार उसके सोल्यूशन को देख लिया रहता था। तो फिर यहां से हमने इंटेंशनली सोल्यूशन को हटाई दिया। अब पहले बढ़िया से सॉल्व करो और इसकी आपको सोल्यूशन की लिंक दी हुई है, आप वहां पे जाके आंसर देखो कि आपने जो लिखे सही करे कि नहीं। अब कई बार होगा आप लोगों को, अभी मैं बुक के ऊपर आता हूँ, नोटबुक पे आता हूँ, आपको कौन कौन सी नोटबुक मेंटेन करना है। लेकिन जब आप सॉल्व करोगे क्वेश्चन बेटा, कई बार होगा कि आपने जब सॉल्व करे उसमें गलती हुई है, और कोई बुरी बात नहीं होती गलती होना, ऐसा गलती होने से ही आप सीखते हो। मैं अभी आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको नोटबुक मेंटेन करना पड़ेगा, लेकिन गलती करना कोई बुरी बात नहीं है। जब आपसे गलती हुई तो आप नेक्स्ट टाइम वो गलती नहीं करोगे। फॉर एग्जाम्पल आपने क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे सॉल्व करे और आपने अब देखी कि चलो अभी क्वेश्चन नंबर वन मेरा यहाँ पे सॉल्व हुआ, अब इसका सोल्यूशन देख, तो आप इसका सोल्यूशन देख, आप अरे यार ये तो मेरे से मिस्टेक हो गई, यहाँ पे मैंने गलती कर दिया, कोई दिक्कत नहीं।
आप एक प्रैक्टिस क्वेश्चन के अलग से नोटबुक बनाना है, वो भी मैं बताऊंगा आपको आगे। तो वहां पे आप रेड इंक से उसको मार्क कर दो कि ये गलती हुई है, ये गलती रेड इंक से वहां पे मार्क कर दो, ताकि जब आप रिवाइज, क्योंकि आपके रिवीजन के लिए हमारे हमको रिवीजन एक सब्जेक्ट का नहीं पूरे सब्जेक्ट का आपको करना रहेगा, तो कम समय पे सब आपको रिवाइज करना रहेगा। तो उस वक्त आपने जो गलतियां करे हो वो उस पर आपको हाईलाइट करना है कि हाँ ये गलती हुई थी। तो आपने जब भी कोई गलती करे, आपको दिखा सोल्यूशन से मैच करे, हाँ मेरे से गलती हो गई, तो जो गलती करे उसको वहां पे रेडिंग से मार्क करो, लिख दो कि सही उसका सोल्यूशन क्या था। तो आप जब रिवाइज करोगे तो नोटबुक में आपकी सीधा नजर जाएंगी रेडिंग पे। तो आपने ब्लू या ब्लैक इंक से आप लिख रहे हो और आपने जो गलती करी उसको आपने मार्क कर दिया रेडिंग से, तो आपकी वहां पे सीधा नजर जाएंगी कि हाँ मुझसे यहाँ पे क्या हो गई, गलती हो गई, तो उसको फिर आप वहां पे सुधार लोगे। तो आपको ये चीज है कि नेक्स्ट टाइम फिर आप गलती नहीं करोगे। तो इस तरीके से आपको करना रहेगा। तो हर चैप्टर में आप लोगों को प्रैक्टिस क्वेश्चन बहुत से दिए हुए। ओके, अब यहां पे इसका सोल्यूशन आपको जैसे मैंने कहा पीडीएफ में दिया हुआ है। अब आप ये क्वेश्चंस अगर हम लोग कहें, क्लास क्वेश्चन बोलूं या एमसीक्यूज जो हम लोग करेंगे, उसके बाद ये थ्योरी क्वेश्चंस कहूँ या प्रैक्टिस क्वेश्चंस के बारे में बात करूँ, सो ये जो क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दिए हैं इसका सोर्स क्या हो सकता है? अब आप खुद सोचिए कि इसका सोर्स क्या हो सकता है। एक इसका सोर्स हो सकता है कि इंस्टीट्यूट के previous examination question, previous examination question, ये एक सोर्स हो सकता है। और ये भी मैं पहले लिख लूं, और ये पैटर्न तो हमारे सीए में चलता नहीं, और अभी भी जो इंफॉर्मेशन आती है कुछ सोर्सेज से पता चलता था, ऐसा इंस्टीट्यूट चाहती कि वो रिपीटेटिव क्वेश्चंस ना नहीं पूछना चाहते एग्जामिनेशन में। तो प्रीवियस एग्जामिनेशन क्वेश्चंस हम लोग को करना जरूर है, अच्छे इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस होते, but we can not expect कि वैसे की वैसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट नहीं चाहती कि रिपीटेटिव क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आए, लेकिन करना हमको सारे प्रीवियस एग्जामिनेशन क्वेश्चंस करना रहेगा। और ये क्वेश्चंस के सोर्स क्या हो सकते हैं इसके बारे में अगर हम देखें तो दूसरा हो सकता है आपका आरटीपी, दैट इज जिसको आप रिवीजन टेस्ट पेपर के नाम से बुलाते हैं, जो कि आरटीपी हर अटेम्प्ट के पहले आती है, तो इसे हम कहते हैं आरटीपी। इवन दो अभी ये न्यू सिलेबस है, लेकिन जो चैप्टर पहले तो ये चैप्टर्स कहीं ना कहीं थे, तो उनके आरटीपी हम वहां पे पूछा, तो वो क्वेश्चंस यहाँ पे कवर करेंगे। थर्ड आपका आईसीएआई का जो लेटेस्ट स्टडी मटेरियल उसमें आपको क्वेश्चंस दिए हुए, ओके। और उसके अलावा अदर क्वेश्चन जो कि हमेशा मैं ऐड करता हूं, अगर आप सीए फाउंडेशन के थ्रू है और मुझसे पढ़े तो सीए फाउंडेशन में भी मैं क्या करता था कि बड़े ही पहले सिंपल क्वेश्चन से शुरू करता था, लेकिन बहुत एडवांस क्वेश्चन तक जाते थे, इवन दो वो एडवांस क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के मटेरियल में नहीं दिया हुआ है या प्रीवियस एग्जामिनेशन क्वेश्चन में नहीं आया है या स्टडी मटेरियल में नहीं है, तो भी उसको हम लोग क्या करते थे कि उसको करते थे। क्यों? एक बार आपने डिफिकल्ट क्वेश्चन अगर कर लियो तो एग्जामिनेशन में जब आप जाओगे तो वहां पे आपको कोई भी क्वेश्चन आसान ही लगेगा। आप इजी इजी क्वेश्चन कर लिए तो आप भी खुश, मैं भी खुश, आप बोले अरे वाह वाह सर ये तो बड़ा आसान है, बड़ा आसान है इसको पढ़ने। लेकिन बेटा जब आप एग्जामिनेशन में जाओगे तो वहां पे अगर मुश्किल क्वेश्चन आएंगे तो आप उसको हैंडल नहीं कर पाओगे। सो यहाँ पे आप लोगों को डिफिकल्ट क्वेश्चन भी हम लोग एडवांस लेवल के करेंगे, ताकि जब आप एग्जामिनेशन में पेपर देने के लिए जाओ तो वहां पे इसको आसानी से कोई भी क्वेश्चन है उसको आप लोग कर ले। सो, इसके अलावा जो दो बुक आपको एक मिलेंगी कंपनीज अकाउंट की और एक जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की। क्या सर इसके अलावा हमको कोई और चीज करने की जरूरत है? मैं कहूंगा उसके अलावा आपको कोई भी चीज करने की जरूरत नहीं है, आप भरोसा रखो। फाउंडेशन में भी कहता था, इंटर में भी कह रहा हूं, उसमें सारी चीज कवर है। अगर मैं मटेरियल पे आऊं, मैं इंस्टीट्यूट की स्टडी जो आप लोग को जो बुक मिली उसमें हर चीज कवर। अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको यहाँ पे कंपनीज अकाउंट का कोई चैप्टर अगर मैं बताता हूँ, फॉर एग्जांपल एक कंपनीज अकाउंट का आपका यहाँ पे ये फर्स्ट चैप्टर जो आप लोग का बाय बैक। ओके, अब बाय बैक में आप देखोगे कि यहाँ पे जो इंस्टीट्यूट का जो लेटेस्ट स्टडी मटेरियल है उसको पूरे स्टडी मटेरियल को मैंने एक एक पेज उसका गो थ्रू किया और वहां पे जो उनके सारे क्वेश्चंस थे वो स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस में कवर है। इस तरीके से लिखा है आईसीएआई न्यू स्टडी मटेरियल, तो इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल के सारे के सारे क्वेश्चंस इस मटेरियल में कवर है। एक भी क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं मिलेगा इंस्टीट्यूट के मटेरियल का जो हम लोगों के इस स्टडी मटेरियल में कवर नहीं है। मतलब इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस इसमें कवर है। अब आप यहाँ पे देखोगे अटेम्प्ट भी लिखा है, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है नवंबर 2019, तो नवंबर 2019 में ये क्वेश्चन आया था, तो जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आया हुआ है तो वो भी इसमें कवर है। यहाँ पे आरटीपी सब के भी क्वेश्चन, ये इंस्टीट्यूट के न्यू, न्यू स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है ये एक मैं आपको बता दूं, आरटीपी सब के भी क्वेश्चंस उसमें रहते हैं। जैसे यहाँ पे देखो आपका मई 2016 में सिमिलर इन मई 2019 और आरटीपी 2018 का, तो आरटीपी के भी क्वेश्चंस और कुछ एडवांस क्वेश्चन भी रहेंगे। तो इसके अलावा इसीलिए मैं कह रहा हूं कि no need to refer any other book, आपको इसके अलावा no need to refer any other book, अगर आप चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन जरूरत नहीं है, क्योंकि सारी की सारी चीजें इसमें हम लोगों की कवर है। अब हर चैप्टर को पढ़ाने का अप्रोच यही रहेगा कि पहले मैं कंसेप्ट के बारे में बात करूंगा और वो जो कंसेप्ट के लिए आपको जो मटेरियल प्रोवाइड करेगा उसमें ऑलरेडी स्पेस दिया है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूं यहाँ पे बाय बैक ऑफ शेयर्स, या जैसे यहाँ पे accounting standard 1 disclosure of accounting policy, तो इसमें थ्योरी सब लिखी हुई काफी कुछ, कुछ जगह मैंने स्पेस दिया हूं और यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन इलस्ट्रेशन दी, इलस्ट्रेशन लिखने का वहां पे स्पेस आपकी बुक में ऑलरेडी है।
और कई बार बेटा यहाँ पे जैसे मैं कंसेप्ट के बारे में बोलता हूँ तो वो कंसेप्ट के लिए मुझे अब आइडिया है कि किस कंसेप्ट को कितना स्पेस लगता है, तो उतना स्पेस आपकी बुक में दिया हुआ है, आपकी जो बुक मटेरियल उसमें इतना स्पेस दिया हुआ है। तो जब मैं यहाँ पे रहेगा कंसेप्ट के बारे में कोई नई चीज लिखा रहा हूँ तो वो आपको वहां पे मटेरियल में लिखना रहेगा। बहुत सी थ्योरी आपके ऑलरेडी वहां पे प्रिंटेड है, इलस्ट्रेशन दिए हुए हैं, उसके सोल्यूशन के लिए भी स्पेस है। लेकिन जब मेरे को कोई चीज लिखाना है, ये चार्ट बनाना है, ये कोई चीज एक्सप्लेन करना और उसको समराइज वे में लिखा, तो मुझे आइडिया है कि उसमें स्पेस कितना लगता है, तो उतनी जगह आपके मटेरियल में ऑलरेडी प्रोवाइड करी हुई, तो आपको मेरे साथ साथ लिखना रहेगा। अब यहाँ पे और घबराना, मैं इनफ टाइम आपको दूंगा लिखने, फिर डिस्कस भी करूंगा आपसे, don't have to worry, okay. अब उसके बाद आप लोगों को आज मार्केट जाना है और आपको नोटबुक परचेज करना है। कितनी नोटबुक परचेज करना है, कितनी नोटबुक परचेज आपको करना रहेगा, अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। आप लोगों को एक है कि क्लास बुक रहेंगे, क्लास बुक मतलब क्लास के लिए नोटबुक रहेंगे, आई मीन टू से, और आपको जो प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए जाएंगे होमवर्क में उसके लिए एक आपको अलग से नोटबुक मेंटेन करना है। तो एक होमवर्क के लिए अलग नोटबुक मेंटेन करोगे और क्लास बुक, ए, क्लास के जो क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करें उसके लिए अलग नोटबुक। अब कैसा होगा कि आपको एक कंपनीज अकाउंट है और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, तो ये जरूरी नहीं है कि मैं पूरे कंपनीज अकाउंट के चैप्टर एक साथ कराऊं या पूरे के पूरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक साथ कराऊं। कभी-कभी हो सकता है कि मैंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू किया, लेकिन कभी-कभी कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी कैसे पढ़ेगा आगे मैं आपसे बात करूंगा, लेकिन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी आपने शुरू कर तो हो सकता है कि बीच में मैं आपको बोलूं चलो आप कंपनीज अकाउंट का एक चैप्टर कर लेते हैं, है ना, इस तरीके से भी हम लोग करेंगे। तो आप लोगों को बुक कैसे मेंटेन है, तो क्लास बुक आप लोग दो मेंटेन, नोटबुक दो लेके आएंगे आज, ठीक है। एक आप लोग लेकर आएंगे, कितने पेजेस की लाना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। एक रहेंगे आपकी कंपनीज अकाउंट के लिए नोटबुक और एक नोटबुक आप लोगों की रहेगी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे। तो आपने क्लास के लिए आपको दो नोटबुक मेंटेन करना है, एक कंपनीज अकाउंट के लिए और एक आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के लिए, ठीक है। तो आज आप ये मार्केट से ला लेंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। कितने पेजेस की, इसको आप लेके आना 300 पेजेस के लिए। कितने पेजेस के लेके आएंगे आप लोग ये 300 पेजेस के लिए, ओके, 300 पेजेस की, और इसे भी आप 300 पेजेस की लेके आना, ओके। उसके बाद आप लोगों को होमवर्क के लिए भी दो नोटबुक मेंटेन करना है। और मैं सच कहूं, मैं बहुत इसके फेवर में नहीं रहता कि पचासों बुक रहे आपके सामने ना, आप पढ़ रहे हो, तो मैं हमेशा ये रहता कि जितना सिंपल तरीके से रहे उतना बेहतर रहता है स्टूडेंट्स के लिए, रिवीजन के लिए भी उतना बेहतर होता है।
अब क्लास बुक में आपने देखिए दो नोटबुक आपको मेंटेन करना है, कंपनी अकाउंट और अकाउंटिंग। वो इसलिए हो रहा है क्योंकि आपने जब आप पढ़ने बैठे तो सपोज आपने बोला चलो आज पूरा एग्जाम के पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का आपने नोटबुक ली, उससे पढ़ ली, उसके क्वेश्चंस करे। फिर आपने बोला चलो आप कंपनी अकाउंट खत्म करना, तो कंपनी अकाउंट का नोटबुक अलग है, तो मिक्स ना हो जाए फिर वो, क्योंकि एक अलग अलग चीज है वो, तो मिक्स ना हो, तो एक सेपरेट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नोटबुक मेंटेन करना और एक सेपरेट कंपनी अकाउंट का नोटबुक मेंटेन। उसी तरह होमवर्क सेक्शन में भी आप एक दो नोटबुक होना चाहिए आपके पास, एक आप लोगों का कंपनी अकाउंट, एक सेकंड, एक आप लोगों का कंपनी अकाउंट का नोटबुक होना चाहिए, वो आप ना 200 या 250 पेजेस का भी ला सकते हैं, ठीक है, कुछ लगा तो फिर बाद में और ले लेना आपने, 200 250 पेजेस का ये आपको इसमें लगेगा। और यहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी आप लोग को इसमें 200 पेजेस, क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के आंसर्स बहुत बड़े बड़े नहीं होते, ओके, कंसेप्ट रहता है उसमें मेन, तो उसमें 200 पेजेस का भी ला ली तो प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए मेरे, मेरे ख्याल से इनफ है। अगर लगा तो फिर आपने और ऐड कर लेना, उसमें भी आई थिंक टू, 200, 250 पेजेस के लिए बेहतर रहेगा, ठीक है, टू नहीं लग ही जाएगा शायद 200 250 पेजेस के लिए। तो इस तरीके से आपको चार नोटबुक बढ़िया से लेके आना है आपको, दो क्लास की रहेंगी, दो होमवर्क की रहेंगी। क्यों मैं आपको बोल रहा हूँ कि होमवर्क के लिए अलग से मेंटेन करना, क्योंकि आपने पहली चीज आपने साथ साथ में होमवर्क करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने सपोज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू किया तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जो भी चीज मैं, मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्लास की नोटबुक में लिखना है एक, और आपको ये होमवर्क है तो आपको होमवर्क वाली नोटबुक में लिखना है। अब होमवर्क वाली नोटबुक का फिर सोल्यूशन आप चेक करोगे, जहाँ गलतियां करें उसको रेडिंग से मार्क करोगे। तो एग्जामिनेशन के पहले आपके एकदम क्लियर होना कि भाई हमारे पास अभी हमारे पास आपके पास जब 3 से 4 महीने जो रिवीजन का मिलता है आप लोगों को, एकदम क्लियर माइंड रहना चाहिए कि ये रिवाइज करना आपको इतना और कितने समय में करना, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब आपने देखे कि ये रेडिंग से तो एकदम से आपका ध्यान जाएगा, हाँ क्लास में भी मैं आपको बताऊंगा भाई क्लास में भी कोई इंपॉर्टेंट चीज रहेंगी तो मैं रेडिंग से ही उसको मार्क करूंगा, रेडिंग से उसको क्या करूंगा, मार्क करूंगा, इस चीज को ख्याल रखेंगे आप। अब आपने क्या करें कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको रिवाइज करना है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपने लिए, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नोटबुक और आपने उससे रिवाइज करें। रिवीजन के लिए मैं आपको बताऊंगा चार्ट से सब भी मैं आपको बताऊंगा कैसे रिवाइज करना आपको रहेगा। अब यहाँ पे ये रही हमारी नोटबुक जो आज आपको परचेज करना, लेकिन आपने एक चीज ख्याल रखना कि आप कैलकुलेटर से बताने की जरूरत नहीं, आप फाउंडेशन ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं, ये जो डायरेक्ट एंट्री है यू नो इट कि आप कोई कैलकुलेटर यूज करते हो तो सेम कैलकुलेटर ही उसको यूज करना है, क्योंकि आपको उसमें हाथ बैठ जाता है, फिर आप बिना देखे भी बटन चलाने लग जाते हो। तो ये कहने वाली बात नहीं है, आपको पता ही होगा, लेकिन तो भी मैं कह दे रहा हूँ कि आपका सेम कैलकुलेटर होना चाहिए और आपने कलर पेन लेके आ जाएंगे आप लोग, ये कलर पेन आपकी एक, या आप ब्लैक यूज करो या ब्लू यूज करो। तो जब भी आप नॉर्मली, जैसे आप देख रहे हो स्क्रीन पे भी मैं ब्लू इंक से लिख रहा हूँ, तो जब भी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ तो नॉर्मल में ब्लू लिख रहा हूँ। तो आपने नॉर्मली जब भी कोई भी चीज आप सॉल्व कर रहे हो, कुछ भी लिख रहे हो, तो आप ब्लैक लो या ब्लू जो भी ले रहे हो उसको फिर पूरे बुक में वैसे ही लिखना। दूसरा, आपने कोई और कलर लेके आ जाएंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ रेड। अब रेड के आपने, आप ये ऑब्जर्व करोगे कि इस जब मैं सॉल्व करूंगा तो कई बार मैं रेड इंक यूज कर लूंगा, है ना, अदर देन ब्लू करूंगा। क्यों? क्योंकि उस पॉइंट को मेरे को हाईलाइट करना है। तो ये आपको ख्याल रखना रहेगा कि जैसे मैं लिख रहा हूं वैसे आपको लिखना है। जैसे मैं ब्लू इंक से लिख रहा हूं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप भी एक ब्लू पेन लेकर, अब ब्लू पेन लेके लेके आप उसी से आप लोग वैसे ही लिखे। जहां पे मैंने, आपने देखा कि मैंने यहाँ पे रेड इंक यूज किया तो आपने भी फट से रेड इंक यूज कर लेना, क्योंकि मुझे पता है इंपॉर्टेंट है, ये एडजस्टमेंट है। तो मैंने जहां पे रेड इंक यूज किया आपने भी उसको क्या कर लेंगे, वहां पे रेड इंक उसको आप यूज कर लेंगे। अब यहाँ पे जैसे रेड इंक आप कब यूज करोगे, जब आपका न्यू एडजस्टमेंट है या कोई कमेंट मुझे आपको लिखाना है, तो उसमें आप क्या करोगे, इस तरीके से आप उसको लिख लोगे और रेड इंक आप उसके लिए यूज करें। तो आपको ये पता रहेगा हाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट। और रेड इंक जब आपने प्रैक्टिस क्वेश्चन आप सॉल्व करो तो उसमें भी जब आप गलती करोगे तो उसको भी आपको गलती को जब आप सुधारोगे तो वहां से भी हमने रेड इंक से मार्क करा, तो आपको पता रहेगा हमसे ये गलती हुई है। तो इन चीजों का अपने को क्या करना है, ध्यान रखना आपको रहेगा। बस बहुत नहीं, आज आप देखोगे कि फर्स्ट डे हर फैकल्टी अपना ओपिनियन देती है, आपको तरीका बताएंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अब आप एक इंटर लेवल के स्टूडेंट हो, एक आप एक मैच्योरिटी आना चाहिए। अभी आप फाउंडेशन से पास होके आए, छोटे से नन्हे मुन्ने बच्चे हो अभी आप लोग, या कोई डायरेक्ट एंट्री वाले हैं, तो अभी अब आप अब आप इंटर लेवल पे आ गए और अब आप में मैच्योरिटी आ जाना चाहिए। और अब आपने अगर आपको CA inter, अब छह पेपर है आपके, अब आपको CA inter क्रैक करना है तो आपकी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि आपके लाइफ में डिसिप्लिन होना, कि आप रोज का जो बहुत वो रैंकर नहीं होता जो आगे चल के जिसने आखिरी तीन महीने में सिर्फ सर पंद्रह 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 घंटे, चौदह घंटे, पंद्रह घंटे पढ़ा, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जब तो पढ़ना है, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप शुरुआत से कंसिस्टेंसी रखें। अभी से दस बारह घंटे की अपनी आदत रखो। आपकी दिन भर क्लास और शाम को सेल्फ स्टडी के लिए, मेरे हिसाब से जो दिन भर पढ़े आपने, शाम को अपनी सेल्फ स्टडी के लिए रोज कम से कम दो से ढाई घंटा आपको देना ही पड़ेगा कि जो भी आपने सारा दिन पढ़े उसको आपको शाम को रिवाइज करना रहेगा। और रिवीजन करते वक्त भी ये आपका माइंडसेट नहीं होना, जैसे अभी भी आप अगर क्लास देख रहे हो जो, तो आपका ये मोबाइल में देख रहे हो बात अलग है, लेकिन अगर आप लैपटॉप पे देख रहे हो या कोई सिस्टम पे देख रहे हो तो आपका ये आदत नहीं होना चाहिए कि आप साथ में अपना मोबाइल रखे हो आप Instagram देख रहे हो, यूट्यूब भी देख रहे हो, तो वो बात अलग है कि आप मोबाइल में लेक्चर देख रहे हो तो उसके लिए मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन इसको अवॉइड करा करो। तो एक रहता है जब आप जो चीज़ कर रहे हो उसमें पूरा फोकस्ड रहा करो, पूरा फोकस्ड रहे आप उस वक्त, आप बिल्कुल मत। और एक अपनी आदत, अब आप इंटर लेवल कब ये समय जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा कि कैसे ये पाँच छः महीने क्लासेस के चले गए सर, पता ही नहीं चला कैसे क्लास शुरू हुई थी और हम लोग की खत्म हो गई। फिर उस वक्त ये नहीं कहना कि सर हमारा तो पढ़ाई नहीं, पढ़ाई आपको करना पड़ेगा और डिसिप्लिन रखना पड़ेगा। पहले दिन से ही आपको डिसिप्लिन रखना पड़ेगा। Social Media सबको थोड़ा सा अवॉइड करेंगे। आप एक टाइम बना लो कि सर दिन भर क्लास करें, शाम को सेल्फ स्टडी, एक मोटिवेशन भी होना ना अपने को कि हमने सर दिन भर क्लासेस करे और जो क्लासेस में पढ़ाया गया उसको हमने शाम में दो ढाई घंटा बढ़िया अच्छे से इसको रिवाइज करे और उसके बाद रात में आपने देख लिया, हाँ फिर दस मिनट में Social Media देखूंगा, बस ये मेरा रिवॉर्ड है। मैं आपको रिवॉर्ड भी देना कि सारा दिन मैंने क्लासेस किया, उसके बाद मैंने होमवर्क जो मेरे को सेल्फ स्टडी किया, उसके बाद फिर मैंने रात को अपने आप को रिवॉर्ड दिया कभी दस मिनट पंद्रह मिनट Social Media देखा, दैट्स इट. उससे ज़्यादा उस पर समय मत बर्बाद करना, कब ये वक्त जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। और ये इंटरमीडिएट अपने आप में एक इंपॉर्टेंस इसलिए भी रखता है कि ये आपका एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि आपको सीए बनना है कि सीए नहीं बनना। सब लोग आप ऐसा क्यों कह रहे हो? इसीलिए क्योंकि सीए इंटरमीडिएट लेवल एक डिसाइडिंग फैक्टर इसलिए भी होता है क्योंकि आप इंटर लेवल पे ऐसा हो ना, लेकिन एक बार वो साइकिल शुरू हो जाती है अटेम्प्ट्स की तो बहुत दिक्कत हो जाती है। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ डिसाइडिंग फैक्टर, क्योंकि एक बार आपने इंटर एग्जाम क्रैक कर दिया और जब आप फाइनल में चले जाते हो तो आप लोगों को ये एक रहता है कि हाँ अब तो सीए बनेंगी, हम सीए फाइनल लेवल तक आ गए, तो फिर आप उसको जनरली नहीं छोड़ते, मेहनत करके सीए बन ही जाते हो। लेकिन इंटर लेवल पे आ गए, मैं आपको डरा नहीं रहा हूं, मैं आपको समझा रहा हूँ, इंटर लेवल पे आप आ गए लेकिन वो अश्योरेंस अभी भी नहीं रहता। मैं आपको फिर से कह रहा हूं, मैं आपको डरा नहीं रहा, मैं आपको समझा रहा हूं, ये अश्योरेंस अभी भी नहीं रहता कि आप सीए बनोगे कि नहीं बनोगे। क्यों? क्योंकि ये एक बार अटेम्प्ट की साइकिल शुरू हो गई कि बैक आया, फिर दूसरा अटेम्प्ट, तीसरा अटेम्प्ट, और फिर कई बच्चे ऐसे भी होते हैं फिर हिम्मत हार जाते, ऐसा आपके साथ बिल्कुल ना। तो ये एक डिसाइडिंग फैक्टर रहता है कि आप सीए बनो, फाइनल पे एक बार चले गए तो फिर आप पूरी जान लगा देते हो और फिर सीए बन के ही छोड़ते हो। लेकिन इंटर आपको जितने जल्दी हो सके उसको क्रैक करना जरूरी है, फिर आर्टिकलशिप है, फिर आपका सीए फाइनल के एग्जाम में अपीयर होना है। तो जितने जल्दी हो सके आप लोग क्या करेंगे यहाँ पे इंटर के एग्जाम को क्रैक करना, और जितने जल्दी के पहला ही अटेम्प्ट आपके दिमाग रखना कि आपका लास्ट अटेम्प्ट है। फर्स्ट अटेम्प्ट पे बोलना कि सर एक ही अटेम्प्ट हमको इसमें मिलता है, तो अपना टारगेट वही रखना कि हमको अच्छे नंबर लेकर आना है। और आप में एक होता है ना कि एक जुनून होना, एक पागल, मतलब एक पागलपन ही कहना चाहिए कि भाई मेरे को बस पढ़ना है, मुझको करना है, एक जिद्दी बोलता है ना, जिद्दी दिल, क्या कहते हैं उसको हिंदी में कहते हैं ढीठ इंसान है बहुत, है ना। कोई कुछ भी बोले अभी आपको, आपको कई लोग बोलेंगे अभी कुछ रिलेटिव, अरे फैमिली में शादी आ जाओ तो मना कर देना, बर्थडे पार्टी मना कर देना। आपको अभी जब तक आपका एग्जामिनेशन नहीं होता, जान लगा दो इस कोर्स में, जान लगा दो इस कोर्स में और खूब मेहनत अपने को करना है। लोग आपको बहुत बोलेंगे, अरे यार पढ़ते ही रहता है, पागल टाइप का है ये तो, ऐसा बोलते हैं रिलेटिव। रिलेटिव को समझ में नहीं आता ना, सीए आप कर रहे हो आपको समझता है क्या चीज है, क्या सिलेबस है, क्या लेवल है, दूसरों को नहीं पता था कि किस पीड़ा से तुम गुजर रहे हो, है ना, दूसरों को नहीं पता रहता। तो वो बोलते भी राजा, अरे फिर आपके जो जो अदर देन सीए फ्रेंड्स कुछ होंगे बोल के पगला है यार, वो सारा दिन पढ़ते रहता है, पागल ही है वो, बोलने देना। आपको सिर्फ और सिर्फ फोकस रहना अपनी पढ़ाई पे, सिर्फ पढ़ाई। कई बार क्या होता है कि हम लोग ना उसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। किसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हम लोग, कि जो हमारा संघर्ष रहता है और जो दुख रहता है ना, उसको अपन डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते, कंपेयर। क्यों? क्योंकि दुख वो चीज है, एग्जाम्पल किसी की हो ना, किसी किसी के घर पे डेथ हो गई, वो एक दुख है, उसको हम कुछ नहीं कर सकते, वो एक दुख है। लेकिन जो आपका संघर्ष है, जिसको हम स्ट्रगल कहते हैं, वो स्ट्रगल तो बहुत जरूरी है लाइफ में, क्योंकि अगर आपको कोई वैल्यू एडिशन करना है आपको अपनी लाइफ में, कुछ अचीव करें, तो बिना स्ट्रगल के नहीं हो सकता। और आप उसको दुख समझ लोगे तो बहुत मुश्किल है, वो दुख नहीं है एक्चुअल में। आपको इस संघर्ष से प्यार होना चाहिए, इस स्ट्रगल से प्यार होना चाहिए कि हाँ आपको सुबह सात बजे उठना है, सात बजे सॉरी क्लास, तो उठना तो आपको छह बजे, तो सुबह सुबह मेरे को उठना है मतलब उठना है, आपको क्लास करना है मतलब करना है। तो जब आप ये स्ट्रगल करोगे और इसको आपने दुख समझ लिए तो फिर बहुत मुश्किल है। उस दुख में और स्ट्रगल में फर्क होता है। तो जब आपने स्ट्रगल से प्यार कर लिए तो फिर ये चीजें आप कर पाओगे। किसी को नहीं मजा आता कि सुबह सर पांच बजे छह बजे उठे, फिर आप क्लास अटेंड कर रहे हो, तो ये आपको करना पड़ेगा। लेकिन तो अगर कोई वैल्यू एडिशन अपनी लाइफ में करना है, अगर आपको लगता है कि नहीं सर कि अच्छे नंबर से सीए इंटरमीडिएट पास करना है, रैंक लेके आना है, तो ये चीजें आपको अभी करना पड़ेगा। और कल से नहीं, आज से, अभी आप फर्स्ट डे आप ये लेक्चर सुन रहे हो, आज से आपकी लाइफ में डिसिप्लिन होना चाहिए। आपको कोई मतलब नहीं अभी किसी से, और ये आपका टर्निंग पॉइंट रहेगा लाइफ के, जो आपके भी सी इंटर के एग्जामिनेशन तक टर्निंग पॉइंट आपकी लाइफ का, कि ये डिसाइड करेंगे आपके मंथ्स, जो आपके अगले एग्जामिनेशन का जो समय, समय तक जो आपका इंटर लेवल, ये डिसाइड करेंगे कि आप सीए बनने वाले हो कि सीए नहीं बनने वाले। ये डिसाइडिंग फैक्टर, मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, फिर से कह रहा हूँ, समझा रहा हूँ, क्योंकि ये अश्योरेंस नहीं रहता कि कोई बच्चा इंटर लेवल पे आ गया तो सीए बन ही जाएगा। आप जरूर बनो, आप जरूर बनो, लेकिन हकीकत को भी मानो कि कई बच्चे हिम्मत हार जाते हैं, लेकिन आपको हिम्मत नहीं हारना है। मगर आप पहले से ही नहीं पढ़ रहे हो और बोलेंगे नहीं ये कोई नॉर्मल एग्जाम तो नहीं है कि अपन ने छह महीने शुरुआत में कुछ नहीं पढ़े, टाइम पास करे, एग्जाम के पहले बोलेंगे किताबें उठा के कर लेंगे, वैसे से काम नहीं चलेगा। एग्जाम के पहले तो आपको रिवाइज करना है। आपकी शुरुआत के पांच से छह महीने जो क्लासेस चल रही है बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसमें डिसिप्लिन आपको बहुत लगेगा, ठीक है, ये चीज आपने ख्याल रखा। तो मैंने आपको बताया कि आप लोगों का सिलेबस क्या है इस पेपर वन में, आपका एक्सपेक्टेड पैटर्न एग्जामिनेशन में क्या हो सकता है क्वेश्चंस का, उसके बारे में मैंने आपके स्टडी मटेरियल के बारे में भी बता दिया जो आपके पास दो बुक है। और उसके बाद मैंने आपको बताया नोटबुक जो आपको मेंटेन करना है, फर्स्ट डे आपके पास नहीं होंगे, आज आपने मार्केट से खरीद लेना। अब ख्याल रखना कि जो डेली जब मैं, जैसे ये मैंने यहाँ पे लिखा हूँ डे वन, मैंने यहाँ पे लिखा ये डे वन, तो ये डे वन के जो नोट्स रहेंगे ना, ये आपको गूगल ड्राइव पे, गूगल ड्राइव पे इसको शेयर कर दिए जाएंगे। ये ऐसा नहीं है कि मैं आपको शेयर नहीं करूंगा, ये जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ये आपको गूगल ड्राइव पे ये पीडीएफ शेयर करूंगा। और उसके बाद आपको जब मैं यहाँ पे क्लास की में, क्लास की बुक में जब मैं आपको यहाँ पे ये जो स्पेस आपकी बुक में दिया हुआ है, जो आपको मटेरियल आया है ना बीबी वर्चुअल से, उस पर ये दिया हुआ है बेटा ये, ठीक है, तो वहां पे आपको क्या करना है, स्पेस बुक में दिया रहेगा। तो ये जब मैं यहाँ पे लिखूं, ये आपको वो बुक में लिखना रहेगा। जब मैंने यहाँ पे लिखा तो आप, आपने देखा कि सर यहाँ पे कुछ फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे पेज नंबर 42 ये आपके बुक का है, ठीक है, पेज नंबर 42 आपने देखा सर पेज नंबर 42 पे यहाँ पे, तो आपको भी वो पेज नंबर 42 पे मेरे साथ साथ ये मैं डिस्कस करूँ, मेरे साथ साथ आपको, आपको भी वो बुक में लिखना रहेगा, ठीक है। अब उसके बाद जो मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, ये आप समझ लो जो नोटबुक वाला पोर्शन रहेगा उसके लिए मैं अलग से मेरी स्क्रीन पे एक ऐसी स्लाइड चलती रहेगी जिसपे मैं लिखूं। ये स्लाइड डेली के डे वन में जो मैंने, जो आप नोटबुक में लिख रहे हो ना, वो डेली में पीडीएफ उसकी शेयर करके आपको दूं। तो डेली क्लास के बाद लेक्चर भी अपलोड करा जाएगा, वन आवर टू आवर्स में अपलोड उसको इंक्रिप्ट करके अपलोड कर दिया जाता है। और उसके अलावा ये पीडीएफ भी वहां पे शेयर कर दो। तो कभी क्लास में कोई अगर आपने यहाँ पे जो क्लास में नोटबुक वाला पोर्शन अगर आपने कुछ छूट गया, कुछ नहीं रहा, तो घबराना मत, वो वहां पे पीडीएफ में शेयर कर दो, वहां से देख के आप उसको लिख सकते हो। लेकिन मैं ये चीज ख्याल रखता हूँ कि जब मैं सॉल्व करूँ तो स्पीड नॉर्मल स्पीड रहे कि बच्चा प्रॉपर साथ में वो लिख सके। ओके, अब हम लोग सिलेबस के बारे में मैंने आपको आइडिया, लेकिन मैं अगर यहाँ पे सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के मैं आपको थोड़ा सा पैटर्न बताता हूँ कि क्या रहता है, क्या चीज होती है, इसके बारे में बात करो, क्या सीरीज होती है, हम लोग किस तरीके से पढ़ेंगे। और हो सकता है मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू करूं और बीच में कोई और कंपनीज अकाउंट का चैप्टर शुरू करूं, इट मे हैपन, क्योंकि एकदम से पूरे एक साथ ही फ्लो में आपको मैं 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मेरे को पढ़ाना है, 29 में से दो एबॉलिश हो गए तो 27 पढ़ाना है, तो एक साथ 27 रोज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ेंगे ना तो आप भी बोर हो जाएंगे। तो उसमें ग्रुप बने हुए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो ग्रुप बने हुए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में तो कैसे ग्रुप है, किस तरीके से हम लोग कवर करके मैं आपको बताऊं, तो बीच में मैं आपको वापस कंपनीज अकाउंट पे लेके जाऊंगा, फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे लाऊंगा, इस तरीके से यू विल सी कि आप, यू विल सी कि आप कैसे आगे हम लोग पढ़ने वाले। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो आप लोगों को इस बुक में, इसका पीडीएफ में अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो डोंट वरी, आपके पास नोट्स नहीं है डोंट वरी। आपका जो चैप्टर नंबर वन है that is introduction to accounting standard, introduction to accounting standard. So ये मैं शुरू करूंगा, लेकिन अभी आपको कुछ नहीं, ये आपको लिखना है। जैसे यहाँ पे ये पेज नंबर आप लोगों का ये टू है, ये स्क्रीन पे दिख रहा है पेज नंबर टू, और ये पेज नंबर ये वन है आप लोग। तो ये आपको जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बुक है उसका page number one introduction to accounting standard.
तो इस तरीके ये बुक सेम है, तो मैं यहाँ पे कुछ लिख रहा हूँ, बट डोंट वरी, इसकी पीडीएफ मैंने वहाँ पे गूगल ड्राइव पे शेयर कर दिया हूँ। और अगर आप लोगों को इसमें अगर मटेरियल नहीं आया तो घबराना मत, आ जाएगा। और अगर आ गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो अभी आप उसमें पीडीएफ दिए वहां पे लिख लेंगे, आप नोटबुक में कहीं लिख लेंगे इसको अभी, फिर बाद में भले यहाँ पे आपको उसको लिखना रहेगा। और अभी ध्यान से आप मेरी बात सुनते हैं। अब देखो, अब मैं यहाँ पे, ये मैं आपकी किस में आ गया, क्लास बुक में आ गया। तो ये आपकी एक्चुअल में क्लास बुक है, ये क्लास बुक है, ये आप दिख रहा है 1.1 चैप्टर 1.1, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चैप्टर्स की सीरीज है, तो 1.1, 1.2, 1.3 इस तरीके से वो दिया हुआ है। अभी आपको ध्यान से मेरी बात सुनना रहेगा, ठीक है। तो आपने वैसे जिनके पास बुक आ गई है तो वो लिखना शुरू करेंगे। जैसे ये यहाँ पे दिख रहा है आपको पेज नंबर 2, तो आप देखोगे accounting standard book page number 1 है, तो पेज नंबर 1 आपको दिखेगा 1.1 इस तरीके से दिखेगा, 1 point introduction to accounting standard. Book नहीं आई तो घबराना मत, घबराना मत, ठीक है। इसके पीडीएफ मैंने शेयर करा, उस पर आप कहीं लिख लेंगे या अभी रफ कहीं पे लिख लेंगे, बाद में आपको यहाँ पे लिखना रहेगा, ठीक है। अब ध्यान से बात मेरी, और मैं कौन सी पीडीएफ शेयर करूंगा, जो ये वाली रहेंगी, जो डिस्कशन हो रहा है क्लास के क्वेश्चंस में जो है यहाँ पे सॉल्व करूँ, वो पीडीएफ मैं आपको डेली यहाँ पे शेयर करूंगा। लेकिन जो मैंने जो नोटबुक में लिखा, आप सॉरी, मैंने जो क्लास की जो मटेरियल जो आपको बीबी वर्चुअल्स है, मैंने उस मटेरियल में कुछ लिखा तो उसमें ब्लैंक पेज आपको वो ये जो आपके पास मटेरियल है ना उसी की भी पीडीएफ है स्क्रीन पे जो आप देख रहे हो। तो आप पेज नंबर 2 देखोगे तो सेम वही दिखेगा, तो उसी की ये पीडीएफ है, ठीक है। तो जब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ तो आपको लिखना रहेगा, बल्कि मैं थोड़ा सा स्लो भी चलूंगा शुरुआत में, आपको समय भी दूंगा इसको लिखो, ठीक है। लेकिन ध्यान से अब मेरी बात ध्यान से अब आप सुनते जाएंगे एकदम। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बिल्कुल फिक्र मत करना, अपने को एकदम स्ट्रॉन्ग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाना है अपना, क्योंकि इस पे वेटेज बहुत है और वेटेज तो ठीक है। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, मैं कभी भी इस चीज के फेवर में नहीं रहता कि एबीसी एनालिसिस कर लूं, मैं कभी नहीं कहता। मैंने मतलब अभी सिलेबस के बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे में भी, मैं और सिलेबस के बारे में भी आपसे बात करूंगा। आई विल नेवर से कि ये 27 में से ये इंपॉर्टेंट है, ये accounting standard important, I will never say, मैं कभी नहीं बोलूंगा ये इंपॉर्टेंट है ये इंपॉर्टेंट है। मैं आपको 20 जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ाऊंगा उसमें 5 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी ऐसा नहीं बोलूंगा, 10 भी नहीं बोलूंगा ये इंपॉर्टेंट है बाकी नहीं, कभी नहीं बोलूंगा। मेरे लिए सब इंपॉर्टेंट है और आपके लिए भी सब इंपॉर्टेंट होगा। आप ये, ये चक्कर में जाना ही मत कि ये एबीसी वाला कर लेते, जो फंडा रहता है ना एबीसी एनालिसिस वाला, वो कि ये पढ़ लेते ये नहीं पढ़ते। इस इंस्टीट्यूट बहुत चालाक है। हाँ, आप अपन जितना भी चालाक समझ ले हमसे ज्यादा ही वो रहती है, अपन अपने आप को जितना भी समझ हमसे ज्यादा ही वो रहेंगे। तो इंस्टीट्यूट को समझता है। कई बार ऐसा होता है कि जो अपन जो सी कैटेगरी में रखते हैं, अरे वाह वाह ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, शुरुआत के इतने चैप्टर्स पढ़ लो हो जाओगे पास। इंस्टीट्यूट जो एबीसी एनालिसिस में जो आपने सी कैटेगरी में रखे उसमें से मेजर क्वेश्चंस पूछ लेंगे, वो कुछ भी कर सकती है। और फिर वहां पे एग्जामिनेशन में जब पेपर देखो, अरे ये तो एबीसी एनालिसिस में हमने सी कैटेगरी में देखे थे, इसको तो नहीं करे थे ज्यादा अच्छे से, तो वो गलत बात है। तो ये अपने दिमाग में फंडा लाना ही नहीं इसको करना इसको नहीं करना, करना सब है और अच्छे से करना है, ऐसे ऊपर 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 कुछ नहीं पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, हर चीज को बहुत अच्छे से आपको समझना रहेगा, ठीक है। जैसे कि आपको पता है थ्री आवर्स की हमारी क्लास है और आपको बीच में मैं टेन मिनट्स का ब्रेक दूंगा, ठीक है, टेन मिनट्स का आपको बीच में मैं ब्रेक दूंगा। सो वो हमेशा ये कोशिश करेंगे जो हमारा फर्स्ट हाफ रहेगा ब्रेक के पहले का, उसमें ज़्यादा हम लोग पढ़ा करें, एनर्जी रहती है ना, मॉर्निंग में हमारी क्लास होती है, एनर्जी रहती है, और फिर उसके बाद टेन मिनट्स का आपको ब्रेक दूंगा और उसके बाद फिर हम लोग शुरू करेंगे आगे, ठीक है। एनीवेज अभी अपने को पढ़ना है, लेकिन अब ध्यान से आप मेरी बात सुनिए। सो यहाँ पे अगर आप कोई इमेजिन करो, इमेजिन करो कि कोई क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, सारी चीजों पर अपन आगे आएंगे, लेकिन जो जनरल बातें करो, आप ऐसे करोगे अरे जुबैर सर बैठे और कुछ जनरल डिस्कशन चलो, इसको बहुत हैवी नहीं, जनरल डिस्कशन चल रहा है, बातें करेंगे अभी अपन, समझ लो अपन लोग बात कर रहे हैं अपन दोनों, मैं आपसे आपसे ही बात कर रहा हूँ, ठीक है, आप और मैं अभी अपन बातें कर रहे हैं। तो मैंने आपसे कहा कि आपने कभी पीएनएल अकाउंट देखे हो? आप बोले हाँ सर कैसी बात कर रहे हो, हम फाउंडेशन पास करके ये डायरेक्ट एंट्री से है, हमने कहीं ना कहीं पीएनएल अकाउंट देखे। So profit and loss account जब मैं देखता हूं तो मुझे इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अगर मैं कहूं तो ये मेरा पीएनएल अकाउंट है। ओके, इस पीएनएल अकाउंट में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अब इस पीएनएल अकाउंट में ये साइड होता है हम लोगों का एक्सपेंसेस साइड, और क्रेडिट साइड में हम लोग रेवेन्यू हमारी इनकम लिखते हैं। ओके, तो एक साइड हमारा हो गया एक्सपेंसेस का और एक साइड कौन सा हो गया हमारा इनकम का हो गया। अब वहां पे हम लोग बैलेंस शीट भी बनाते, जब फाइनल अकाउंट जब हम बनाते तो बैलेंस शीट भी बनाते। अब इस बैलेंस शीट में एक साइड हमारा लेफ्ट हैंड साइड हो गया लाइबिलिटीज का, और राइट हैंड साइड पे हम लोग क्या लिखते, एसेट्स लिखते हैं। ओके, तो एक आपका लाइबिलिटीज का हो गया और एक आपका एसेट्स का हो गया। सो यहां पे ये एसेट्स और ये हो गया लाइबिलिटीज। ध्यान से आप मेरी बात सुनते जाएंगे, ठीक है, नॉर्मल डिस्कशन, आप और मैं भी बात कर रहे हैं, ठीक है। अब मैंने देखा कि इनकम साइड के मैं बात करूं, हाँ, तो इनकम लिखते, इनकम में क्या होता है, सेल्स आता है, सेल्स या कोई सर्विसेज आपने प्रोवाइड करा। अच्छा, तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि इसका मतलब यहाँ पे कोई रेवेन्यू को आप रिकग्नाइज करते हो, हाँ रेवेन्यू रिकग्निशन होता है यहाँ, तो रेवेन्यू को रिकग्नाइज करते, करेक्ट, रेवेन्यू रिकग्नाइज करते, कोई रेवेन्यू आप लिखते हो आप। और मैं अगर कहूँ एक और चीज मैं लिख लेता हूँ, फिर मैं आपको इसके बारे में कहता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट, इसके बारे में मैं बात करता हूँ, रेवेन्यू साइड में मैंने लिखा। अब बैलेंस शीट में मैं एसेट साइड में जाता हूँ तो सर बहुत सी एसेट्स होती है, एसेट्स तो बहुत सारी एसेट्स होती है। तो कौन सी एसेट्स होती है, जैसे कि अगर मैं कहूँ तो प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट, जिसको आप फिक्स एसेट के नाम से बुलाते हैं, लेकिन अभी आप पढ़ोगे इंटर लेवल पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टेन उसको पीपी कहते हैं, तो इसलिए मैंने पीपी ब्रैकेट में आपके फिक्स एसेट लिखा। और क्या एसेट्स होती होंगी? कुछ एसेट्स आप लीज पे लेते हो, इस पे भी आप पढ़ोगे आगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। ओके, अब कुछ एसेट्स हमारी इंटेंजिबल भी तो होती है। हाँ हाँ हाँ, इंटेंजिबल भी एसेट्स हमारी होती है, इंटेंजिबल एसेट्स होती है। तो मैंने देखा, मैंने फिक्स एसेट लिखा, लीज लिखा। हाँ, एक और चीज, एक स्टूडेंट ने टेस्ट भी आप लोगों की कंडक्ट करी जाएंगी और एक ग्रुप में आप अभी आपको किस तरीके से टेस्ट करेंगे, कंपनीज अकाउंट में अगर बहुत स्मॉल चैप्टर है तो एक एक चैप्टर की, अदरवाइज ग्रुप करके लूंगा। लेकिन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में कैटेगरी बनी हुई, आप दस पंद्रह मिनट बाद आप समझेंगे सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में अलग अलग ग्रुप है, तो ग्रुप वाइज हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की टेस्ट कंडक्ट करेंगे। ठीक है, तो आप लोग की टेस्ट भी कंडक्ट होंगी और सिलेबस खत्म हुआ फुल टेस्ट भी कंडक्ट होंगी। ओके, अब ध्यान से अब आप मेरी बात सुनते जाएंगे। एक और चीज इंपॉर्टेंट, आप जो लाइव देख रहे हैं, मेरे को यहाँ पे आप जो भी लिखते हो मेरे को यहाँ पे स्क्रीन पे दिख जाता है। अब कभी हो सकता है कि अगर मैं कोई कंसेप्ट समझा रहा हूँ जब आपको, तो उस कंसेप्ट समझाते वक्त उस पर ध्यान रखना, कोई डाउट भी आए तो थोड़ी देर पेशेंस रखना। हो सकता है कि आपको जो डाउट है वो थोड़ी देर में मैं बोलने ही वाला हूँ, है ना, एक फ्लो रहता है, एक मैं पढ़ा रहा हूँ तो एक फ्लो है, स्टेप बाय स्टेप मैं चलते जाऊंगा तो एक फ्लो रहता है। तो हो सकता है कभी आपने डाउट यहाँ पे कोई लिखे, लेकिन मैंने इंटेंशनली इसको इग्नोर करा, ऐसा नहीं कि उसका जवाब नहीं दूंगा, क्योंकि मेरे को पता है कि उस पर थोड़ी देर में मैं उस पर बात करने वाला हूँ, या मैं कोई चीज एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो आपने थोड़ा पेशेंस रखना। जैसे ही कंसेप्ट खत्म हो गया और फिर भी डाउट है तो आपने यहाँ पे बढ़िया पोस्ट कर देना। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि मैं कोई चीज पढ़ा रहा हूँ तो आपने लिख के रख देना, लेकिन क्लास खत्म होने के पहले फिर मैं एक बार गो थ्रू करूंगा, किसी का कोई कमेंट वहां पे आए तो मैं उसका जवाब फिर आपको यहाँ पे दूंगा। ओके, तो कभी मतलब हमने सर लिखे आपने जवाब नहीं, जवाब मैं दूंगा, लेकिन हो सकता है कभी इंस्टेंटली ना दूं या थोड़े समय बाद दूं, उसी लेक्चर में दूं, नहीं हो सकता है कि बाद में दूं। ओके, तो एक और चीज, मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही है ना सब लोग को? ठीक है, एक बार बता देंगे वॉइस प्रॉपर आ रही है? ओके ओके, वॉइस प्रॉपर आ रही है, जल्दी बोलेंगे। Yes sir, yes, okay, just give me one minute. Yes sir, okay. चलिए अब ध्यान से अब आप मेरी बात सुनेंगे यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा, <clears throat> वापस हम लोग यहाँ पर आते कि asset side, yes sir proper है Nikhil Raju, yes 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 sir, okay thank you. अगर आप यहाँ पे देखिए एसेट साइड के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करें तो मैंने कहा कि एक होती है property plant and equipment, fixed asset के नाम से हम जो बोलते हैं आप लोग उसको, एक लीज पे हम लोग कभी एसेट होती, फिर एक होता है कि इंटेंजिबल एसेट्स भी होती है। इसके अलावा अगर कई एसेट्स होती है, फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहता हूं इन्वेंट्रीज, आप क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं यहाँ पे, हाँ क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं। और अगर मैं कहूं तो और कौन सी एसेट होती है, इन्वेस्टमेंट होती है, हाँ इन्वेस्टमेंट्स होते हैं। और कोई और दो चीज है उसको मैं भी लिख देता हूं, उसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर में मैं आपसे उसके बारे में कहूंगा। ओके, थोड़ी देर में मैं आपको आपसे उसके बारे में कहूंगा। वो जो दो चीज है और मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, फिर आपसे कहूंगा। एक होती है बोरोविंग कॉस्ट, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं बोरोविंग कॉस्ट, और मैंने एक लिखा impairment, impairment of asset, impairment of asset. So asset side में मैंने देखा कुछ एसेट्स लिखा, for example, okay, asset side में मैंने यहाँ पे लिखा कि for example property, plant and equipment, lease, intangible asset, inventories, investment, और कुछ और लिखा हूं borrowing cost, impairment, will discuss about. अब लायबिलिटी साइड में अगर मैं देखूं तो एक मैं लायबिलिटी पेबल है ना, पेबल एक रहती है लायबिलिटी, मैं उसको यहाँ पे एक लिख रहा हूं कि एक लायबिलिटी आपकी होती है एम्प्लॉय बेनिफिट के नाम से, अपन बात करेंगे इसके बारे में। तो मैंने एक लायबिलिटी लिखा employee benefit which is payable, amount payable to employees, जो एम्प्लॉइज को हमको पैसा देना है। ओके, अब उसके बाद एक मैंने लिखा प्रोविजन भी क्रिएट करते हो, प्रोविजन भी आप क्रिएट करते हो। तो यहां पे हम लोगों ने देखे कि ये मेरी बैलेंस शीट थी और इस बैलेंस शीट में मैंने कुछ एसेट्स है और हमारी कुछ मैंने क्या लिखा वहां पे लायबिलिटीज आपकी लिखा। But at the same time मैं अगर जाऊं पीएनएल अकाउंट में, हमारा एक एक्सपेंस साइड है और एक इनकम साइड है। तो जब हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आ गया, जब हम लोग पढ़ेंगे तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट को जब जब लगते गया, जब तक जब जब लगते गया हमारी सी इंस्टीट्यूट को कि उसको कोई गाइडलाइंस देना है या कुछ सिखाना है, कोई पर्टिकुलर चीज का ट्रीटमेंट कैसा होगा, तो उस स्पेसिफिक टॉपिक पे हमारी इंस्टीट्यूट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करते गए। तो ये सर्टेन सेट ऑफ रूल्स है आपके यहाँ पे और कोई गाइडलाइंस है। जब हमारे पास बहुत ऑल्टरनेटिव्स होते हैं तो उसको ऑल्टरनेटिव को किस, या तो ऑल्टरनेटिव को कम करने के लिए, कम करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए उस ऑल्टरनेटिव को और किस तरीके से ट्रीटमेंट होना चाहिए उसके लिए हमारी इंस्टीट्यूट कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करती है। लेकिन जब मैं यहां पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट में देखता हूं तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो इंस्टीट्यूट सीक्वेंस में इश्यू करती है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे इसी बुक में कि आपको दिया यहाँ पे लिस्ट ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये आपको यहाँ पे दिया लिस्ट ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो इंस्टीट्यूट आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो एक सीक्वेंस में इश्यू कर, जब जब उसको लगा वो एक एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करते जाए। लेकिन अगर मैं इसको कैटेगरी वाइज अगर मैं कहूं तो इसमें से कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे हैं जो किसके बारे में बात करते हैं आप लोग, वो रेवेन्यू से रिलेटेड बात करते हैं। तो कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे हम लोगों के जो कि रेवेन्यू Revenue based accounting standard, revenue based accounting standard मतलब वो रेवेन्यू से रिलेटेड है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि आपको रेवेन्यू रिकग्निशन इसको डील करता है हम लोग का, इसको डील करता है accounting standard, accounting standard AS 9 इसको डील करता है। कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट, जो कंस्ट्रक्शन में जो जो होता है आप लोग के, जो कॉन्ट्रैक्टर रहता है वो रेवेन्यू को कैसे रिकॉग्नाइज करता है, उसके लिए एक सेपरेट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। तो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट आप लोग एक सेपरेट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है आप लोगों का, दैट इज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 7। मतलब कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स मैं देखूँगा कि वो आप लोगों के रेवेन्यू से रिलेटेड है कि रेवेन्यू को किस तरीके से रिकॉग्नाइज करना है उसके बारे में कुछ वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बात करते हैं। लेकिन कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे हैं जो किसके बारे में बात करें, asset based, asset based accounting standard से। तो कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे जो एसेट से रिलेटेड बात करते। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अगर कहूँ आपसे तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आपको एसेट बेस्ड है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 है जो आपकी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के बारे में बात करता है। एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 19 लीज के बारे में बात करता है। इंटेंजिबल एसेट पे एक accounting standard that is AS 26, inventory जो आपने फाउंडेशन लेवल पे भी थोड़ा बहुत पढ़े, accounting standard 2, investment accounting standard 13, फिर borrowing cost accounting standard 16, then impairment of asset accounting standard 28। तो ये आप लोगों के एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है। लेकिन कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे हैं जो लायबिलिटी से रिलेटेड है, तो liability, liability based accounting standard, okay. तो कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे जो लायबिलिटी से related, for example employee benefit एक है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो ये डील करता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 15 है। फिर प्रोविजन आपके कंटिजेंट लायबिलिटी कंटिजेंट एसेट एक है, तो वो दैट इज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 29। लेकिन जब मैं इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को देखता हूँ एसेट बेस्ड को, लेकिन मुझे ये सीक्वेंस में नजर नहीं आती, सीक्वेंस में नजर नहीं आती कि मैंने यहाँ पे एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड देखा, ये मुझको ये दिखता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। जब मैं यहाँ पे देखता हूँ ये तो ए एस टेन है सर, ये लीज को जो इसका नंबर उसने दिया ए एस नाइनटीन, इंटेंजिबल एसेट्स का नंबर दिया ए एस ट्वेंटी सिक्स, इन्वेंट्रीज का ए एस टू। तो सीक्वेंस में नहीं दिख रहा, 1 2 3 4 ऐसा नहीं दिख रहा अपने को, वो सीक्वेंस में नहीं है आप लोगों का। तो जब वो सीक्वेंस में आप लोगों को ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं है तो फिर ये एसेट तो इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं करती ना कि चलो चलो अपन पहले पूरे asset based accounting standard issue करते हैं।
वो ऐसा नहीं कहती चलो चलो अब लायबिलिटी बेस्ड करते हैं, अब रेवेन्यू बेस्ड करते हैं, ऐसा नहीं होता। जब जब कोई टॉपिक पे लगता है वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करते जाती है। तो वो हो सकता है रेवेन्यू बेस्ड हो, हो सकता है लायबिलिटी बेस्ड हो, हो सकता है एसेट बेस्ड हो, जब जब लगा। लेकिन उन लोगों ने जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करे उसकी सीक्वेंस एक अलग है जब जब उनको लगा। लेकिन जब हम लोग क्लास में पढ़ेंगे तो हम लोग ग्रुप वाइज पढ़ेंगे। आई मीन टू से कि मैं आपको पहले फॉर एग्जाम्पल अभी देखेंगे, लेकिन फॉर एग्जाम्पल सपोज मैंने रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू किया तो मैं आपको ये दो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पहले बताऊं, एग्जाम्पल कह रहा हूं मैं, ए एस नाइन और ए एस सेवन। आप बोलेंगे अरे सर ये तो नंबर तो अलग अलग है ना सर, इसके सीक्वेंस में नहीं है, तो नहीं होने दो, लेकिन वो एक कैटेगरी में आती है रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो अगर एग्जांपल रेवेन्यू बेस्ड शुरू किया तो मैं रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पूरे आपको कराऊंगा, उस फ्लो में लेके चलूंगा। मैंने आपको बोला चलो अब एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अपन शुरू कर रहे हैं, तो एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू करेंगे तो वो एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की एक सीरीज अपन अलग से, वो एक सीरीज रहेंगी, उसमें पूरे एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उसमें अपन करेंगे उसी सीक्वेंस में। अगर मैंने लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू किया तो मैं लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही आपको कराऊं। इसके अलावा भी क्या कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते? क्योंकि मुझे यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पी एन एल अकाउंट और बैलेंस शीट में आपने बता दी सर किस किस तरह कौन कौन से आइटम्स और किस किस के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। लेकिन कभी कभी अगर कोई टॉपिक पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं है तो फिर क्या उसके बारे में कुछ हमको चाहिए, ट्रीटमेंट चाहिए, तो एक फ्रेमवर्क करके एक चैप्टर होता है, वो हम लोग पढ़ेंगे आगे। तो जिसका कोई नहीं होता उसका फ्रेमवर्क होता है, वो फ्रेमवर्क में जाता है और फ्रेमवर्क में जो चीजें लिखी उसको फिर वो फॉलो करना रहता है, उसको ध्यान में रखना उसको रहता है। तो अब स्पेसिफिक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड देखिए आपने एक रेवेन्यू से, अ, कुछ रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, कुछ एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और कुछ कौन सा लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। लेकिन क्या इसके अलावा भी कुछ होता है? हाँ। अब आते हैं हम प्रेजेंटेशन और डिस्क्लोजर बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। मतलब मैं यहां पे लिख लेता हूं पहले presentation, presentation and disclosure based accounting standard. मतलब कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे हैं जो आपको प्रेजेंटेशन, व्हाट इज प्रेजेंटेशन, किस तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट में प्रेजेंट करना आइटम को, उस पर भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रहते हैं, उस पर भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किस तरीके से प्रेजेंट करना और डिस्क्लोज आपको कैसे करना है, नोट्स टू अकाउंट में क्या क्या करना, उस पर भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स रहते हैं। एग्जाम्पल एक अकाउंट मैं पहले लिख लेता हूं फिर आपको कहता हूं। Disclosure of accounting policy, disclosure of accounting policies, cash flow statement, cash flow statement, cash flow statement, segment reporting, segment reporting, related party, related party disclosure, then earning per share. मैं कह रहा हूं आपको ये सब क्या चीज एक्सप्लेन, दो मिनट पेशेंस। Earnings per share, then discontinuing operation, discontinuing operation, and then interim financial reporting. Okay, तो आप जो स्क्रीन पे यहां पे देख रहे हो अभी, ये किससे रिलेटेड है? प्रेजेंटेशन डिस्क्लोजर। जरूरी नहीं कि नोट्स टू अकाउंट में ये वो डिस्क्लोज करा जाए, प्रेजेंट वो अपन देखेंगे आगे कहां डिस्क्लोज करा। लेकिन जो आप यहां पे देख रहे हो, फॉर यहां पर जैसे मैंने पहले लिखा डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज, तो इसके ऊपर आप लोगों को एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेपरेट है कि अकाउंटिंग पॉलिसी को आपको डिस्क्लोज करना है। तो यहां पे उसके ऊपर आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन है। फिर आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट है, उसके ऊपर आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री है। So A S one disclosure of accounting policy, A S three, फिर then cash flow statement, segment के बारे में रिपोर्ट करना है, उस पर आपको accounting standard seventeen, related party disclosure, disclose करना है रिलेटेड पार्टी के बारे में, that is accounting standard eighteen, earning per share accounting standard twenty, discontinuing operation accounting standard twenty four, interim financial reporting accounting standard twenty five. तो आप यहां पे देखिए ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ये related to presentation and disclosure, किस तरीके से आपको प्रेजेंट करना है और डिस्क्लोजर से रिलेटेड आप लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। लेकिन सीक्वेंस मैच नहीं होंगी। आप बोले सर सीक्वेंस मैच नहीं हो रही, हाँ नहीं हो रही ना, अरे तो वन के बाद थ्री आ गया, सेवनटीन, एटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर, कैसे हो रहा है सर? ये ऐसा ही होगा। क्यों? क्योंकि इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं होता जैसे मैंने आपसे कहा कि ऐसा नहीं होगा कि पहले मैं presentation disclosure based accounting standard issue करता, नहीं, उनको जब जब जो जो लगते गया उस सीक्वेंस में वो करते गए। अब हमने देखे कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारे in revenue based accounting standard है, कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारे एसेट बेस्ड रहेंगे, और कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन से लायबिलिटी बेस्ड हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, और कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन से presentation and disclosure based accounting standard है। अब उसके बाद कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे भी होता है जो आपके कंसोलिडेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट करके एक आप लोग कंसेप्ट पढ़ो, तो उसमें बहुत अच्छे क्वेश्चंस हम लोग को करना रहेगा आगे। तो जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंसोलिडेट करना है, मतलब दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंसोलिडेट करें, मिला रहे, तो उसके ऊपर भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कुछ अलग से। तो कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आप लोगों के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स accounting standards for consolidated financial statement, consolidated financial statement. So कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कैसे आप लोगों के जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसके बारे में बात करता है, तो उसके ऊपर आप लोगों को एक होता है आपका कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आप लोगों की होल्डिंग कंपनी सब्सिडरी कंपनी होती है उसके ऊपर एक है। फिर उसके ऊपर आपका एसोसिएट्स के ऊपर भी है इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स, उसके बाद इंटरेस्ट इन जॉइंट वेंचर्स के ऊपर भी है, ठीक है। तो ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है आप लोगों के, ये किससे रिलेटेड है? ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आप लोगों के रिलेटेड है, कंसोलिडेशन से रिलेटेड है। सो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 21, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 23 और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 27। तो हमने देखा कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो किसके बारे में बात करे, वो रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वो रेवेन्यू के बारे में बात करे। कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके बारे में बात करे, एसेट्स के बारे में बात करे। कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लायबिलिटीज के बारे में बात करे, कुछ डिस्क्लोजर से रिलेटेड बात करे और कुछ कंसोलिडेशन से रिलेटेड बात करते हैं। और कुछ accounting standard other accounting standard institute उसको कहलाती है, other accounting standards, okay, other accounting standard. इसमें आपके दो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं जो कि गवर्नमेंट ग्रांट और amalgamation of companies, amalgamation of companies. So कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किस पे आपके, एक गवर्नमेंट ग्रांट थी, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आप लोगों का हो गया एस ट्वेल्व है और ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 14 है। तो आपने देखिए इसी कैटे इसी फ्लो में हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आगे पढ़ेंगे। आपने इसमें सारों में से देखेंगे इसमें कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एबॉलिश हो गए हैं, तो वो आपको यहाँ पे नहीं दिख रहे होंगे। कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जो हट गए? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 6 एएस सिक्स जो कि डेप्रिसिएशन पे था, और एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 8 होता था रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 6 में जो डेप्रिसिएशन वाला पार्ट था वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 जो कि प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में वहां पे चले गया, और जो ए एस एट में जो research एंड डेवलपमेंट और ए एस ट्वेंटी सिक्स जब आया इंटेंजिबल एसेट वो वहां पे कवर हो गया। इसलिए ए एस सिक्स और ए एस एट को अबॉलिश कर देंगे, इसलिए वो आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा। तो अब हम लोग जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पढ़ेंगे तो क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इस सीक्वेंस में, आप लोग की ये बुक है, इस सीक्वेंस में जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सीए इंस्टीट्यूट ने जो इशू करी वैसे क्या पढ़ेंगे ए एस वन टू थ्री सीक्वेंस? नहीं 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 नहीं, इस सीक्वेंस में हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं पढ़ेंगे सर। अच्छा, तो किस सीक्वेंस, किस सीक्वेंस में पढ़ेंगे? पहले तो हम इंट्रोडक्शन सीखेंगे उसका, और उसके बाद कैटेगरी वाइज, कैटेगरी वाइज मतलब आप लोग को यहाँ पे लिखा हुई the material does not, the material does not follow a sequential discussion in accounting standard. Instead, organizes related disclosure account, related accounting standard together to facilitate comprehension. For example, for instance, accounting standards such as AS 1, 3, 17, 18, 20, 24, 25, ये इसको एक ग्रुप टुगेदर, ग्रुप टुगेदर कर दिए, मतलब उसको एक साथ लेकर आए। क्यों एक साथ लेकर आए? क्योंकि वो related to presentation and disclosure है। तो इसीलिए जो आपके चैप्टर्स भी दिए हुए, जो बुक बनी हुई कैटेगरी वाइज बनी, मतलब आप लोग का जो पहला चैप्टर 1.1 that is related to introduction to accounting standard, लेकिन जो आपका चैप्टर सेकंड है वो रिलेटेड टू फ्रेमवर्क, उसके बारे में अपन बात करेंगे। फिर आप देखोगे नोट्स में कि फिर आपके प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर से रिलेटेड है, तो ये सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये चैप्टर नेम है 1.3, 1.4, ऐसे क्यों नाम दिए 1.3, 1.4? क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की एक सीरीज है, इसलिए उसको ऐसे दिए। तो 1.3, 1.4, फिर आपके इससे आपकी सीक्वेंस देखो एस वन, थ्री, सेवनटीन, एटीन है ना, 20, 24, 25, ये एक सीरीज है डिस्क्लोजर की। फिर उसके बाद कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, जैसे मैंने आपसे कहा कि एसेट बेस्ड है, तो उसकी फिर एक पूरे एसेट बेस्ड है, फिर आपके फिर उसके बाद पूरे लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, फिर उसके बाद आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अच्छा ये मैंने एक इसमें लिखा नहीं, ठीक है, उसको भी मैं बताता हूँ कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आपके इंपैक्ट कर रहे हैं ना, ए एस फोर देखो A S four, five, eleven and twenty two, मैं एक मिनट लिख लेता हूँ, एक सेकेंड। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे होते हैं, मैं ये लिख लूंगा, कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अफेक्ट करते हैं। जैसे आपको यहाँ पे एक हेडिंग दिख रही है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स दो, accounting based on impacting financial, financial statement. तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स दिख रहा है, yes, so accounting standard, just one, accounting standards impacting based on impacting financial statement, financial statement वो कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है? इसमें चार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके आते हैं, दैट इज आपका A S four contingencies and events occurring after the balance sheet date, after the balance sheet date. आप ए एस फाइव आता है आपका net profit prior period item, और आप लोगों का ए एस इलेवन आप लोगों का आता है foreign exchange fluctuation, A S twenty two income tax, accounting for income tax. Okay, तो आपने यहाँ पे देखी कि चार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है आप लोगों के, ये A S four five, A S four, A S five, ये ए एस आप लोग का इलेवन है और ए एस आपका ट्वेंटी टू। तो ये चार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, वो ऐसे जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अफेक्ट करते हैं, अपन बात करेंगे आगे। सो, कुछ आपके डिस्क्लोजर बेस्ड है, कुछ आपके एसेट बेस्ड है, कुछ लाइबिलिटी बेस्ड है, और कुछ ऐसे जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को क्या करे, इंपैक्ट करे। ओके, उसके बाद आपके कुछ आपके रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, जैसे मैंने आपको बताया, कुछ आप लोग अदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, और कुछ कौन से कंसोलिडेशन से। तो इस तरीके से ये कैटेगरी बनी हुई आप लोगों के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की। इवन दो इंस्टीट्यूट ने उसको एक अलग फ्लो में इसको इश्यू करा है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को, लेकिन कैटेगरी वाइज हम लोग पढ़ेंगे। तो अगर हमने रेवेन्यू बेस्ड शुरू करें तो रेवेन्यू बेस्ड के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करेंगे, क्योंकि एक दूसरे से कनेक्ट करने में फिर आसानी जाती है। अब ये रही हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के बारे में, किस किस तरीके के अकाउंटिंग से किस तरीके से हम लोग इसको पढ़ेंगे। अब बड़े ध्यान से आप मेरी हर एक बात को सुनते जाएंगे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे मैं मीनिंग पे आऊं, उसके बारे में मैं आपसे कुछ कहूं, लेकिन उससे पहले हम लोग थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड समझते हैं कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है क्या, है ना। मीनिंग तो टेक्निकल टर्म्स क्या आते हैं वो मैं आपसे कहूंगा, लेकिन एक आसान भाषा में, एक सरल भाषा में समझते हम लोग कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किस तरीके से, ओके, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आप लोगों के ओके, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आप लोग के क्या होते हैं, कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं इंडेक्स करके, ये सब नई नई चीजें आपके लिए, एक आईएफआरएस आता है, उन सारी चीजों के बारे में मैं आपसे अभी कुछ कहूँगा और आप बहुत ध्यान से सारी चीजें अभी मेरी सुनते जाएँगे। टेक्निकल टर्म्स क्या होते हैं, मीनिंग क्या होती है, सब मैं आपको अभी बताऊँगा, आगे लिखा के दूँगा, लेकिन जो मैं अभी कह रहा हूँ उसको आपने बहुत ही ध्यान से अब आप मेरी बात को सुनेंगे। मैंने कहा सर कि जैसे कि आपने यहाँ पे देखिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं हमारे इंडिया में, हम उसको इंस्टीट्यूट को जब जब लगते जाता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या करती है, वो हमारी इश्यू करते जाती है। सो इंडिया में हमारे कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हम लोगों के है। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स यहाँ पे just one minute, give me one minute, one minute, one minute, okay, I hope इतने में आ जाएगा, ओके आ जाएगा, ठीक है। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स मैंने देखा कि इंडिया में अगर हम लोग बात करते हैं कुछ एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, कुछ एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, ठीक है, मैं लिख लूं पहले यहाँ पे, ये रहे हमारे एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो कि आप लोगों के एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो कि आप लोगों के सीए इंटरमीडिएट के सिलेबस का हिस्सा है। तो मैंने कहा कुछ एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो क्या आपके सीए इंटरमीडिएट के सिलेबस एडवांस अकाउंटिंग में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही तो पढ़ना अपने को, ये एक अकाउंटिंग अलग अलग और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं, उसके बारे में आगे मैं बात करता हूं कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो है आप लोगों के, ये होती क्या चीज है, ये कुछ selected set of selected set of accounting policies और guidelines regarding the principle and methods to be chosen out of out of out of several alternatives. Okay, so मैंने कहा कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या चीज होती है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक सेलेक्टेड आप लोगों के कुछ पॉलिसीज और कुछ गाइडलाइंस है। जब आपके पास बहुत से ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, उसमें से कौन से ऑल्टरनेटिव को मुझे चूज करना है वो मुझे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड गाइड करता है। मुझे नहीं पता था, जैसे कि आप फाउंडेशन लेवल पढ़ के आओगे you know little bit about inventories and all.
भाई उसमें तो आपने देखे कि जब इन्वेंट्री में एक फीफो मेथड होती है उसके वैल्यूएशन करने के लिए, एक आप लोग वेटेड एवरेज मेथड, मुझे नहीं पता था कि फीफो मेथड क्या है, मुझे नहीं पता था वेटेड एवरेज मेथड क्या है। वो तो हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 आया और उसने हमें सिखाया। तो कुछ ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब अपना डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स होते उन उससे हमको बताता है कि आपको कैसे चूज करना है, या वो ऑल्टरनेटिव्स को कम करता है, रिड्यूस करता है, रिड्यूस करता है, रिड्यूस करके भी बताता है कि आपको इसमें से कौन सा चूज करना चाहिए। अब ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टोटल 29 इशू करे, लेकिन 2 एबॉलिश हो गए, तो इफेक्टिवली देखा जाए तो टोटल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो हमको पढ़ना है वो कितने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। लेकिन कुछ हुआ इस तरीके से था कि यहां पे हमारे ग्लोबली अगर देखा जाए तो हर कंट्री के अपने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते, हमारे इंडिया के अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते, कुछ यहाँ पे हमारे कस्टम्स होते, उसके हिसाब से हमारे अकाउंटिंग चलती, प्रोसेस होती, एक तरीका होता है, एक प्रोसीजर होती है। हर कंट्री के अपने कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अपने कुछ रूल्स होते, तो उसे हम लोग गैप कहते हैं। अभी मैं आगे आऊंगा। लेकिन आपको नहीं लगता ये कि आपने हर कंट्री के अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते, वो बात सही है। लेकिन अगर मैंने कहा कि इंडिया के हमारे अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, इसी तरीके से यूके के भी अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होंगे, इसी तरह यूएस के भी होंगे, हर कंट्री कनाडा के होंगे, हर कंट्री ने अपने कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स है, उसमें डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स है, और उसने बताया कि डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स में से कौन सा अपन ने चूज करना चाहिए। हर कंट्री अपने पब्लिक को बता रही है, तो इंडिया में भी बताया जा रहा है, यूके में भी बताया जा रहा है, यूएस में भी बताया, हर कंट्री इस तरीके से अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बना रही है। लेकिन आपको नहीं लगता कि आप खुद सोचो कि ग्लोबली पहले ये बहुत मुश्किल था, लेकिन आज मैं अगर सोचूं तो ये हमारे लिए बहुत आसान हो चुका है आज के जमाने में। अगर मैं सोचूं कि भाई आज के जमाने में बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया है कि हर कंट्री में आपने अपने बिजनेस अपने इंडिया में करे, लेकिन हम लोग अगर कहीं बाहर भी बिजनेस करना है या किसी को इंडिया में बिजनेस करना है तो बहुत आसानी होगी ड्यू टू ट्रांसपोर्टेशन। तो अब इस वजह, इनकी वजह से कोई बिजनेस करना रिस्ट्रिक्टेड नहीं रहा ज्योग्राफी के, मैं कहूँ कि नहीं इंडिया में ही करना, नहीं हमको इंडिया के बाहर भी लोग बिजनेस करते, बाहर के लोग भी इंडिया में आके बिजनेस करते। तब आप खुद सोचिए, आपको ये नहीं लगता कि अगर इस तरीके से हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हर कंट्री के अपने अलग-अलग है, और ये हकीकत है कि सबके अपने अपने कुछ ऑल्टरनेटिव्स उन्होंने बोले ये ऑल्टरनेटिव्स में ऐसा चूज करो, हर कंट्री की उनकी इंस्टीट्यूट सबको गाइड कर रही है वहां पे, तो हमारा तरीका कुछ और हो सकता है, लेकिन यूके वाले का तरीका हो सकता है कुछ और, वो डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स रहे, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो कह रहे वो कुछ और बात उन लोगों को सिखाए, वो उन्होंने अपने पॉलिटिकल सिचुएशन के हिसाब से उनकी इकोनॉमिकल सिचुएशन कैसी उन्होंने वहां पे डिसाइड करे, हमने हमारे हिसाब से डिसाइड करे, कोई और कंट्री अपने हिसाब से डिसाइड करे। तो क्यों ना अब एक ऐसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लाए जाए तो ग्लोबली सारे दुनिया में सबके सब वही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करें। कितनी अच्छी बात हो जाएंगी। आप इमेजिन करो पूरी दुनिया में सबके सब एक जैसे ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को क्या करें, फॉलो कर रहे हैं।
सो यहाँ पे एक लंदन बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन था, अभी मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। सो एक लंदन बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन था आपका, उन्होंने क्या करे, इसको भी मैं दो पार्ट में बांट देता हूँ, ठीक है। ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे। उन्होंने एक, एक इनकी कमेटी थी, उसे वो कहते इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कमेटी। तो मैं इसको लिख देता हूं IASC। What is IAS? International Accounting Standard Committee. तो एक कमेटी थी, और ये कहां पे थे? ये थी लंदन बेस्ड है। अब ये कमेटी यहां पे लिख देता हूं लंदन बेस्ड ग्रुप, ऐसे लिख देता हूं, ओके। अब ये कमेटी थी, ये कमेटी का काम क्या था कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करे, और इन लोगों ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करे, और ऐसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कि दुनिया में उन्होंने ये प्रमोट करे, लोगों को बोले कि आप लोग भी इसे फॉलो करो इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को, और सारे के सारे सब के सब यही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करो, इस तरीके से प्रमोट करें। और इस कमेटी में बहुत से लोग इसके मेंबर थे, हमारी सीए इंस्टीट्यूट भी इस कमेटी का मेंबर, तो उनको भी कहा गया कि आप इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को फॉलो करो। मैं आगे आता हूं उसके ऊपर कि हमने क्या किए फिर। अब ये कमेटी ने account international accounting standard committee, जो कि आपकी 1973 से लेके 1973 से लेके 2001 तक ये आपकी इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कमेटी ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करी। तो उन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा गया कि अकाउंट इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का कोई नाम दे दिया जाए। सर इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का क्या करा जाए बच्चों, कोई नाम दे दिया जाए। तो उन्होंने इसको कहा इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो मैंने क्या IAS, what is this IAS, international accounting standard. तो उन्होंने इसको किस नाम से बुलाया, इन, उन्होंने इसको इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नाम से बुलाया। और वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब जब उनको लगते गया वो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या करे, इश्यू करते गए, और वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करते गए। और इन लोगों ने ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक के बाद एक इश्यू करते गए। फॉर एग्जाम्पल उसका नाम ऐसे देते गए, international accounting standard 1, international accounting standard 2, international accounting standard 3। इस तरीके से वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को इश्यू करते गए और उसको एक एक नाम देते गए। जैसे आपने इंडिया में देखे अभी एस वन टू थ्री अपन देखे थे ना, ऐसे नाम दिए हुए। इसी तरीके से इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो भी इश्यू करते गए और लोगों को प्रमोट करे ग्लोबली कि आप इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को फॉलो करो, एक जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। अब क्या हुआ यहाँ पे, ये बात थी 1973 से लेकर 2000, और कोई भी चीज रटने की कोशिश मत करना, बस एक कहानी की तरह मैं बात कर रहा हूं आपसे, एक स्टोरी सुना रहा हूं, उस स्टोरी को बढ़िया आराम से बैठ के सुनोगे। अब मैंने कहा कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो थी कमेटी, इन्होंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इस तरीके से इश्यू करे 1973 से लेकर 2001 तक की।
लेकिन उसके बाद इसका नाम बदल गया और उसके बाद इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड हो गया और ये बोर्ड ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करना शुरू किया। कब से बच्चों? 1/4/2001 के बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो शुरू इश्यू करने लगे वो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कमेटी के बदले अब वो हो गया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड। उस बोर्ड ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करने लगे, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहे कि जो पुराने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो खत्म हो गए, ऐसा उन्होंने नहीं कहे। उन्होंने ये नहीं कहा, इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ने ये नहीं कहा कि जो पुराने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उसको एबॉलिश करो, ऐसा नहीं कहा। उन्होंने कहा कि ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके चल रहे वैसे के वैसे ही उन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को हम लोग रहने देते, उससे कुछ नहीं करे। लेकिन उसके आगे के जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो थे पहले वो वैसे ही रहे, उसके आगे के फिर वो और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो थे वो शुरू करने, इश्यू करना शुरू करे। और इन लोगों ने इसका नाम रखे international financial reporting standard, IFRS, international financial reporting standard, IFRS। तो इन लोगों ने इसका नाम रखे IFRS, international financial reporting standard. और पुराने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो थे, जो आईएएस इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थे, उसको एबॉलिश नहीं करे, वो वैसे ही थे। लेकिन आगे के जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थे उसको उन्होंने नाम आईएएस नहीं रखे, उसका नाम उन्हें आईएफआरएस के नाम से। और जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो आगे इश्यू करने लगे वो उन लोगों ने यहां पे इस तरह नाम देने लगे IFRS 1, IFRS 2, IFRS 3, इस तरीके से वो इसका नाम देने लगे इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स के। और जो पहले आईएएस थे वैसे ये दोनों ही इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ये भी इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है और ये भी इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, दोनों इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। लेकिन जब वो बोर्ड बना 2001 में, उस बोर्ड ने जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करना शुरू किया तो उसको आईएएस नाम से ना बुलाते हुए आगे जो नए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुरू किया उसको आईएफआरएस नाम से उसने इश्यू करना शुरू किया। तो ये जो 2001 के पहले जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू होते थे वो आईएएस बोलते थे, उसके बाद जो इश्यू हुए उसको आईएफआरएस के नाम से बुलाने लगे, बस यही फर्क है। लेकिन दोनों ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल रहते थे, मतलब ये रिपीटेड ही नहीं हुआ, ठीक है, बराबर समझना, ये रिपीट ऐसा नहीं कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 था उसको दोबारा यहां इश्यू कर, दोबारा नहीं इश्यू करे, जो थे वो थे, उसके आगे जो दूसरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो शुरू करे 2001 के बाद उसको आईएफआरएस करके नाम देने लगे। पुराने जो थे जो थे, ऐसा नहीं कि इन्वेंट्री का पहले कोई एएस था तो बाद में दोबारा आईएफआरएस में भी इन्वेंट्री का, नहीं नहीं नहीं, जो ये नाम था वो नाम था, जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थे वो थे, इसको एबॉलिश नहीं करा गया, इसको एबॉलिश नहीं करा गया, वो वैसे के वैसे ही थे। बस 2001 के बाद जो नए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करे उससे इन्होंने क्या करे, आईएफआरएस नाम से बुलाने लगे।
अब ये प्रमोट हमेशा हमेशा करा गया कि नहीं नहीं नहीं, हमने इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को क्या करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। और उन्होंने हमारे इंडिया को भी कहा कि आप हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो ग्लोबली है उसको आप फॉलो करो। अब दो तरीके हो सकते हैं कि जो ग्लोबली जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को मैं एक दो तरीके होते हैं कि इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को मैं क्या करूं, इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को हम लोग फॉलो करें, पूरा का पूरा अडॉप्ट कर ले। हम एक तरीका ये होता है कि इन इंटरनेशनल अकाउंटिंग, ये इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को हम लोग जस्ट वन ओके, ये इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को या तो मैं हम लोग हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट कर ले। अडॉप्ट का मतलब हमने बोले ठीक है ठीक है, आप जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कह रहे हो हम उसको अडॉप्ट कर लेते हैं, ये एक तरीका होता है कि हमने मान ली उसको, ठीक है। लेकिन एक तरीका ये हो सकता है, उसको हम कहते हैं convergence. What is this convergence, मैं आपको भी कहता हूं। दूसरा तरीका ये होता है कि या तो आप उसको अडॉप्ट कर लो, उस इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोलो या आईएफआरएस बोलो, एक ही चीज है, तो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में करो सिंपल करने के लिए। तो या तो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को उन्होंने कहा कि हम लोग फॉलो कर लो, ये एक तरीका कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को मैं फॉलो कर लो। दूसरा तरीका ये था हमारे इंडिया के लिए कि हम उसको पूरा का पूरा फॉलो नहीं कर सकते, हम मैक्सिमम फॉलो करेंगे, जितना हो सके हम उस इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करेंगे, लेकिन जहां जहां मुझे लगता है कि हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो रहा हम उसको फॉलो नहीं करेंगे। तो हम लोगों ने क्या करे, हमने कौन सा ऑप्शन चूज करे, हम लोगों ने ये सेकंड वाला ऑप्शन हमारे इंडिया ने, कई कंट्री ने उसको अडॉप्ट कर ली। यूएई अगर देखो, दुबई देखो तो दे फॉलो आईएफआरएस, उन्होंने अडॉप्ट करे, उन्होंने वैसे के वैसे फॉलो करते हो। लेकिन कई कंट्री ने बोले कि नहीं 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 नहीं, जैसे जो स्पेशली जो बड़ी कंट्री इंडिया, हमने बोला हमारे लिए पॉसिबल नहीं कि हाँ हम आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट कर ले, उन इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को। तो हम लोगों ने ये सेकंड वाला जो रास्ता था उसको चूज करे और हम लोग एक नई सीरीज के साथ आए और उस सीरीज को हम लोग बुलाते हैं इंड एस के नाम से। इस सीरीज को हम बुलाते हैं इंड एस के नाम से। मतलब है तो ये हमारे इंडिया के ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, लेकिन जो ये इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उसको हमने कन्वर्जेंस वाला जो ऑप्शन था उसको हमने चूज करो। ध्यान से सुनेंगे, मैं आप ही से बात कर रहा हूं, हाँ हाँ आप ही से बात कर रहा हूं। ये जो कन्वर्जेंस वाला जो ऑप्शन था उसको हमने चूज करे और हमने करे कि हाँ ये हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट हम नहीं कर सकते, ये ऑप्शन हमें नहीं चाहिए भाई, हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। अब कन्वर्जेंस में क्या होता है कि उनमें और हम में डिफरेंसेस आ सकते। अभी डिफरेंसेस कैसे आ सकते हैं इसको हम समझते। तो उनमें और हम में जो डिफरेंसेस आ रहे हैं पहले इसको समझते। उनमें और हम में कुछ डिफरेंसेस आएंगे और ये जो डिफरेंसेस होंगे जब भी तो उसको कन्वर्जेंस कह रहे हैं। अब हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट नहीं करे, कुछ हमने अडॉप्ट करे और कुछ को हमने उसको हमने बोले कि नहीं जमता भाई, ये हम नहीं कर सकते। अब वो डिफरेंसेस क्यों आ रहे उस पर मैं आता हूं। अब मैं डिफरेंसेस, हमने क्यों डिफरेंस, एक डिफरेंसेस होता है टर्मिनोलॉजी डिफरेंस। टर्मिनोलॉजी का मतलब होता है ठीक है, टर्मिनोलॉजी डिफरेंस। एक होता है कि हमने जो टर्म यूज करे, हम एक नई सीरीज से आए, हम लोग एक नई सीरीज से आए। एक सीरीज का आप लोगों का नाम था, एक सीरीज का हम लोगों ने यहाँ पे नाम, एक just give me one minute, okay. एक सीरीज आपने यहाँ पे कहे कि वो है आपकी एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। कौन सी सीरीज थी आपकी? एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। एक है आप लोगों की इंड एएस और एक आप इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोले आप सेम चीज, ओके। तो मैंने कहा एक इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है और एक हमारे हमारी कंट्री की एक एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। हम खुश थे अपने जीवन में, या हम, हम अपने जीवन में खुश थे, या हमारे एग्जिस्टिंग अकाउंट स्टैंडर्ड से 27 हमको पढ़ना है, हमारे इंटर का सिलेबस यही है, ये है। लेकिन ये आपकी सारी चीजें लेकिन आपके सिलेबस में दी इंट्रोडक्शन आपको पता रहना चाहिए। अब मैंने कहा कि वो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, हमको क्या करना है, लंदन बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, अब वो करते हैं इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, हम तो हमको लेकिन ये कहा कि नहीं नहीं आपको उस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करना चाहिए। हमने कहा कि नहीं ये पॉसिबल नहीं है। पहले तो आप मुझे बताओ कि क्यों मैंने करना चाहिए, उसके बेनिफिट्स क्या है, मैं क्यों इन इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करूं, क्या बेनिफिट्स, क्यों कहा जा रहा है। तो उसके कई कारण है, वो डिफरेंसेस पे मैं आता हूं, मगर मैं कहता हूं क्यों उसने कहा कि हमसे फॉलो करो, क्योंकि पहला आपका cross border flow of money. हाँ बात तो सही है सर कि cross border flow of money होगा। हम लोगों को अगर कोई और कोई कंट्री वहां, आप खुद इमेजिन करो कि मैं कहता हूं कि इंडिया में मुझे पैसा बुलाना है, कोई यूएस का कोई बंदा है, मैंने बोला यार वो मेरी कंपनी का परफॉर्मेंस देखेगा। अब मैंने कोई और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे वो अपने बुक्स ऑफ अकाउंट रेडी किया हूं और वो यूएस वाला बंदा वहां पे कोई और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो उसने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो किया है, मैंने अपना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो किया, तो दोनों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बने, मेरा कहो या उसका कहो, या वो मेरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखते तो उसको तो नहीं समझ में आएगा, बोलेंगे कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे बने यार मुझको नहीं समझ में आते, हमारे यूएस में तो कुछ और चलता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, यूके में तो कोई और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चलता है, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझ में नहीं आ रहा। तो क्यों ना हम लोग एक जैसा, एक जैसे रूल, एक जैसे अकाउंटिंग रूल फॉलो करें, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करें। तो इसीलिए प्रमोट करा गया कि भाई इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करो कि cross border flow, money flow हो, जब भी तो इन्वेस्टमेंट्स आएंगे ना, जब भी इन्वेस्टर को लगेगा हाँ हाँ कि समझ में आएगा और एक प्रॉपर डिसीजन ले सकते हैं रिस्क को ध्यान में रखते हुए। दूसरा आपका जो फायदा होता है listing of companies, listing of companies at global global stock exchange. मैंने कहा कि हाँ हाँ मुझे यूएस स्टॉक एक्सचेंज में अपनी कंपनी को लिस्ट कराना है, मगर यूएस स्टॉक एक्सचेंज को समझ में नहीं आ रहा भाई आपने बुक्स ऑफ अकाउंट कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे करे। वो बोले ये हमको कंफ्यूजन लग रहा है, हमारे तरफ ये नहीं चलता। तो उसी ने इसलिए उन्होंने बोले कि क्यों ना अपन सब एक जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करें। तो ये भी एक फायदा होता है एक जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करने का। कंपैरेबिलिटी, Comparability of financial statement, comparability of financial statement. आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंपेयर करना भी आसान रहता है। आप खुद सोचो कि भाई मैंने कहा कि ये मेरे सामने एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो इंडियन कंपनी का, और वैसे एक कोई दूसरी कंपनी सपोज मैंने कहा कोई यूके की है, यूके का फाइनेंशियल स्टेटमेंट देख रहे हो कोई कंपनी का और कोई मैं इंडियन कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट, चलो कंपेयर करते कौन सी कंपनी, एक ही इंडस्ट्री की, सपोज टेलीकॉम इंडस्ट्री यहाँ पे हमारी जियो, वहां पे कोई टेलीकॉम इंडस्ट्री, तो वो टेलीकॉम इंडस्ट्री वहां पे और यहाँ पे इंडिया में हमारी कोई telecom industry, for example India में जियो, यूएई में चलता है दू, एतिसलात, एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको। तो उन लोगों ने सोचा चलो फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपेयर करते कि दू कंपनी का जो यूएई में दुबई में और एक कंपनी जो हमारी इंडिया में है हमारी जियो, उनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट चलो कंपेयर करते हैं, लेकिन मैं कंपेयर नहीं कर पा रहा हूं। मैंने कहा क्यों नहीं कंपेयर कर पा रहे सर, दिक्कत क्या है, क्या प्रॉब्लम? अरे भाई दोनों के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स अलग अलग है, ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने अलग अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे बने हुए, तो मैं कंपेयर नहीं कर पा रहा हूं, तो क्यों ना एक जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे ही दोनों फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर बनते तो मैं कंपेयर भी कर सकता हूं। और इसमें ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी भी रहती है, ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी भी रहती है। कैसे ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी रहती है? ट्रांसपेरेंसी की मतलब आपको ज्यादा तरीके से ज्यादा इंफॉर्मेशन, I mean to say transparency मतलब इंफॉर्मेशन ज्यादा मिलता है, उसमें बातें पता रहती, कुछ छुपी हुई चीजें नहीं रहती। जब ग्लोबली आप एक ही जैसा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हो तो भाई सबको पता ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, यही सब फॉलो करते हैं, तो ट्रांसपेरेंट है। अब अगर सोचो सबके अलग अलग रहे तो मुझे नहीं पता ना कि वो कौन सी कंट्री में उनके जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वहां के वो क्या है, मुझे नहीं पता। तो एक जैसे फॉलो करेंगे ट्रांसपेरेंसी रहेंगी। लो रिस्क ऑफ एरर, आपको क्या लगता है अगर कोई पैसा लगाता है तो यूं ही लगा देता हूं कि नहीं, वो भी तो सोचता हूं कि मैंने पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, वो भी तो एनालाइज करेगा। इंडिया में अगर कहते कि कोई कंपनी को हम प्रमोट करते कि भाई आओ बाहर के इन्वेस्टर्स को प्रमोट, आइए आइए हमारे इंडिया में प्रमोट करो, जब हम उनको बोलते कि आप, आप यहाँ पे आके इन्वेस्ट करो, यहाँ पे आके इन्वेस्ट करो, तो वो तो एनालाइज करेंगे, लेकिन उनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझना तो चाहिए हमारे। तो अगर एक ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, रिस्क भी क्या होता है हमारा कम होता है। अब उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे जैसे मैंने कहा helps investor, investors, help investor for decision making. Okay, तो ये इन्वेस्टर्स को डिसीजन लेने में भी क्या होता है, मदद करता है। तो हमको ये बोला गया फॉलो करो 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 करो, वो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करो। तो हमको दो ऑप्शन दिए गए, बोले या तो आप इसे अडॉप्ट कर लो हंड्रेड परसेंट, या तो इसको हंड्रेड परसेंट आप क्या करो अडॉप्ट कर लो, या तो फिर उन्होंने हमको दूसरा ऑप्शन जो उन्होंने दिए, उन्होंने कहा कि आप हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट नहीं कर सकते तो क्या करेंगे। फिर हमने बोला कि हम हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाते, तो उन्होंने कहा कि नहीं आपकी तो पहले से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारे इंडिया के हैं, हाँ है ना, इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अलावा हमने और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बनाए, इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अलावा हमने और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाए, उसे हम बुलाते इंड एएस के नाम से। किस नाम से बुलाते? उसको हम बुलाते इंड एएस के नाम। और जो ये इंड एएस है हमारे, ये एक अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जो कि कॉपी है। देखो आप देखो यहाँ पे एरो देखो कहां जा रहा है, ये ग्लोब है, ये इंटरनेशनल अकाउंटिंग से आया आया आया, उसने हमको दो ऑप्शन दिया, या अडॉप्ट करो ये कन्वर्जेंस। हमने बोला अडॉप्ट तो नहीं कर सकते, कन्वर्जेंस कर लेते, मतलब लगभग वैसी है, लेकिन जो अंतर कुछ हमको लगता है डिफरेंसेस वो हम लोग कर लेंगे, उसको हम नहीं मानेंगे, हम हमारे हिसाब से चलेंगे। तो हमने इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का नाम दिया इंड एएस। क्या सर ये इंड एएस सबको एप्लीकेबल होता है कि नहीं? ये सबका एप्लीकेबल नहीं है। तो ये सीए फाइनल में जो एफआर सब्जेक्ट है उसका हिस्सा आप लोग का इंड एएस है, ये आपको सीए फाइनल पे इंड एएस। ओके, तो ये आप लोगों को उसने कहा कि नहीं सबको एप्लीकेबल है, नहीं, उसका कुछ क्राइटेरिया था कि, कि जो कंपनी के नेटवर्थ 500 करोड़ के ऊपर है, तो अलग अलग फेज में 2016 के बाद इंडियन गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एप्लीकेबल करने लगी। लेकिन जो बड़ी बड़ी कंपनीज थी जिनके टर्नओवर थे 500 करोड़ के ऊपर, फिर उन्होंने 250 करोड़ के ऊपर, 500, ऐसे अलग अलग फेज में एप्लीकेबल करना शुरू करे। लेकिन हर कोई को ये इंड एएस एप्लीकेबल नहीं होता है। तो अब उनमें और हम में डिफरेंसेस है ना, हमने तो कन्वर्जेंस वाला ऑप्शन चूज करे, 100% अडॉप्ट नहीं करे, तो कहां अंतर आता होगा? एक डिफरेंस होता है terminology difference. What do mean by terminology difference के बारे में अगर मैं कहूं कि एग्जांपल के तौर पर अगर मैं आपसे कहता हूं कि हम लोग यहां पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को हम लोग बुलाते, एग्जांपल मैं यहां पे लिखता हूं, एग्जांपल हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को बुलाते हैं statement of, statement of profit and loss account के नाम से। किस नाम से हम लोग बुलाते हैं उसको? स्टेटमेंट, यहां पे मैंने लिखा statement of profit and loss account के नाम से हम लोग उसको बुलाते हैं। In place of, in place of वो इसे बुलाते हैं स्टेटमेंट ऑफ कंप्रेहेंसिव इनकम, वो इसे बुलाते हैं स्टेटमेंट ऑफ कंप्रेहेंसिव इनकम के नाम से, एसओसीआई। तो हमने उसको statement of profit and loss account बोले, वो स्टेटमेंट ऑफ कंप्रेहेंसिव इनकम। तो वो टर्मिनोलॉजी डिफरेंस, हमने अलग टर्म से उसको बुलाना शुरू करे, ये एक डिफरेंस है हमें और उनमें। दूसरा जो आपका डिफरेंस है, यहां पे मैं लिखता हूं difference in economic activity, difference in economic environment, difference in terminology difference और डिफरेंस इन इकोनॉमिक एनवायरनमेंट।
just one minute, space, economic environment. Okay, तो यहाँ पे उनमें और हम में डिफरेंसेस थे, ये यहाँ पे डिफरेंसेस आपके अकाउंटिंग प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिस में डिफरेंस है। हमने बोले नहीं नहीं, हम उस चीज को अग्री नहीं करते प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिस में। ये मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं इसका कि भाई हमने उनके ना एक एग्रीकल्चर करके भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, हमने बोले हमको एग्रीकल्चर मत सिखाओ हम इंडियंस को, है ना, हमारा तो मेजर जो है वो एग्रीकल्चर है, तो भाई हमने बोले कि हमको मत सिखाओ, तो हमने उनकी कुछ चीजों को एक्सेप्ट नहीं करे प्रिंसिपली, तो वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में हम में और उनमें अंतर डिफरेंसेस थे। अब क्या हुआ यहाँ पे, इसको हम कार्व आउट के नाम से बुलाते हैं। इसको क्या कहते हैं हम लोग, इसको हम जो डिफरेंस यहाँ पर जो होते हैं प्रिंसिपली उसको कार्व आउट के नाम से बुलाते हैं हम लोग। उनमें और हमें क्या डिफरेंस है, अब ध्यान से आप मेरी बात समझेंगे कि सबसे पहले थे हमारे ये इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से, एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थे, हम खुश थे अपने जीवन में, जैसे जैसे हमारे इंस्टीट्यूट बोल रही थी हम उसको फॉलो कर रहे थे। ये ग्लोबली आए ये लोग, ये inter London based organisation international accounting standard committee आई और उसने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करना यहाँ पे शुरू करी। हमको बोले फॉलो करो करो, हम भी उसके मेंबर है हमारे सी इंस्टीट्यूट, हमको बोले फॉलो करो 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 करो, और हमने बोले भाई साहब हमारा पूरा फॉलो करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। फिर वही उसका एक बोर्ड बना, फिर उन्हें आईएफआरएस के नाम से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करना शुरू करे। अब क्या हुआ उसके बाद, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू हमको बोले फॉलो करो, दो ऑप्शन दिए, बोले देखो बहुत फायदे, फायदे तो है, गलत नहीं कह रहे कि भाई क्रॉस बॉर्डर फ्लो मनी होगा, कंपनी को लिस्ट करने में आसान जाएगा फॉरेन में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंपेयर कर सकते हो आप लोग, ट्रांसपेरेंसी रहेंगी, रिस्क कम रहेगा, आप लोग को इन्वेस्टर को डिसीजन लेने में मदद करेंगे, और हम अग्री करते हैं इसको। लेकिन हमारे लिए हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट करना नहीं था। कई कंट्रीज ने हंड्रेड परसेंट अडॉप्ट करी, लेकिन वो छोटी कंट्रीज थी, हमारे लिए पॉसिबल नहीं था। हमने बोला हम कन्वर्जेंस वाला ऑप्शन चूज करेंगे, हमको जो लगेगा वो करेंगे, जहां हम डिफरेंस डिफरेंसेस रहेंगे वहां पे हम हट जाएंगे। तो हम लोगों ने यहाँ पे इंड एएस के नाम से एक अलग से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सीरीज शुरू करे। अब इसमें डिफरेंस एक टर्मिनोलॉजी और इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, एक प्रिंसिपल हमारी उनमें डिफरेंस है। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है, जब हम लोगों ने यहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंड एएस जब इश्यू करना यहाँ पे शुरू करे हम लोगों ने, तो इश्यू करना जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हम लोगों ने यहाँ पे, मैं यहाँ लिख देता हूँ, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब हम लोगों ने यहाँ पे इश्यू करना यहाँ पे शुरू करे इंड एएस जो थे, तो इसकी जो सीरीज दी है हमने बोले देखो हमको कुछ अलग नहीं करना है, सीरीज भी हम सेम ही देते। बोले सीरीज भी सेम देते, मतलब सीरीज भी सेम देते का मतलब ये होता है कि जैसे आप जिसको ये रेफरेंस के लिए दिया आपके मटेरियल में मैंने दिया, इसको याद मत करना, इसको रटने की कोशिश मत करना, ठीक है आप लोग। यहाँ पे ओके एक सेकंड, आगे की कोई स्लाइड में, एनीवेज अभी मेरी बात सुनो। हमने बोले कि यहां पर सपोज मैं कहता हूं कि अगर आप लोगों का यहां पे इंड एस, ध्यान से समझना बेटा, इंड एस अगर मैं कहता हूं कि इंड एस वन जो हमारा है, इंड एस वन, वो इंड एस वन वही है जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन है। तो हम लोगों ने बढ़िया वैसे ही नाम दिए कि जो उनका इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन है, हमने बोले चलो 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 वही नाम हम लोग भी देते यहाँ पे, वही नाम हमने दे, तो हम लोग भी वही नाम से आए। किस नाम से आए? हम लोग ने भी बोले इंड एस वन हमारा वही रहेगा, इंड एस टू हम लोगों का वही रहेगा जो आपका इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन है। मैंने कहा इंड एस जो हमारा थ्री रहेगा वो वही रहेगा जो आपका इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री। हम इस नाम से हम खुश थे, लेकिन उनने चालाकी कर गए ना, उन लोगों ने फिर जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब नया बोर्ड बना उसके बाद जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू हुए उसको वो लोग आईएफआरएस के नाम से बुलाने लगे। तो अब हमारे पास दिक्कत होगी। मैंने कहा क्या दिक्कत होगी? मैंने कहा कि मैं यहां पे इसको इंडेस, जस्ट वन मिनट मैं पहले लिख लूं, इंडेस, मैंने कहा यहां पे इनको मैं इसे इसी नाम से बुलाता हूं इंडेस, इंडेस अगर मैं कहूं वन टू थ्री, मगर ये तो रिपीट हो जाएगा ना सर, मैं इसको वन टू थ्री ऐसा बुलाऊं, क्योंकि आपने ये आईएएस को इंडेस करे, ये आईएफआरएस वही लोग हैं, तो नए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आगे इश्यू करे बस आईएफआरएस के नाम से बुला रहे। तो भाई मैंने बोला हम तो हम दो नाम नहीं रखते आईएएस फिर नए इशू का आईएफआरएस, ऐसा नहीं करेंगे, हम तो इंडिया ही रखेंगे, ठीक है। तो आपने जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन टू थ्री थे हमने वन टू थ्री करे, लेकिन जब आ, आगे के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब शुरू हुए, ये एबॉलिश नहीं हुआ, ये उनके एग्जिस्ट करते थे, ये एबॉलिश नहीं हुए, लेकिन उसके अलावा फिर जो आगे नया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू है उनको आईएफआरएस की सीरीज देने लगे, आईएफआरएस के नाम से बुलाने लगे। तो हमने बोले तो गड़बड़ हो जाएंगी। अब इसका वन टू थ्री है तो हम इसको इंडिया वन टू थ्री बोलेंगे तो रिपीट हो जाएगा ना, वन टू थ्री, ये one two three Ind AS one two three, यहां पर भी इंडिया वन टू थ्री, ये तो रिपीट हो गया। मैंने बोला सर ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा, तो रिपीट हो गया। तो हमारे इंस्टीट्यूट ने बोली कोई दिक्कत की बात नहीं, अपन इसको one zero one, one zero two, one zero three ऐसे नाम से बुला लें, बस वही हुआ। जो उनके आईएफआरएस वन है हमारा इंडिया वन जीरो वन है, जो आईएफआरएस टू है हमारा इंडिया वन जीरो टू है, जो उनका आईएफआरएस थ्री हमारा इंडिया वन जीरो थ्री है, और जो उनका इंटरनेशनल अकाउंटिंग वन टू थ्री हमारा इंडिया वन टू थ्री, इस तरीके से वो हुआ है। ओके, तो हम लोगों ने यहां पे इस तरीके से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को कन्वर्जेंस के ऑप्शन को हमने चूज करें इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को, और वो फॉलो करें। अब क्या ये हर कंपनीज का एप्लीकेबल है? नहीं, एप्लीकेबिलिटी आपके सीए फाइनल का पार्ट है इंडिया, हर कंपनीज का एप्लीकेबल नहीं होता। जिनका 2016 के बाद उन्हें एप्लीकेबल करना शुरू करे, पहले जब अरुण जेटली जी फाइनेंस मिनिस्टर थे उनके वक्त की बात है। उन्होंने बोला कि इसको जितने जल्दी हो सके इंडिया को लाना चाहिए, क्योंकि जो बड़ी बड़ी कंपनीज है, स्पेशली बड़ी बड़ी, जैसे जो नॉर्मल बिजनेसमैन होता है वो जनरली वो फॉरेन में उनके इन्वेस्टमेंट सब नहीं होते, या उसमें इन्वेस्टमेंट करना फॉरेन कंपनी नहीं चाहती। जो बड़ी बड़ी कंपनीज थी जिनके नेटवर्क 500 करोड़ के ऊपर थे, फिर सेकंड फेज में बोले 250 के ऊपर, 500 के नीचे, ऐसे उन्हें फेज बनाते गए। फिर पहले फिर बैंकिंग कंपनी, इंश्योरेंस कंपनी को अलग बोले कि उनका एप्लीकेबल करते गए, धीरे धीरे फेज वाइज एप्लीकेबल करते गए। अब जब वो फेज वाइज एप्लीकेबल करते गए, क्यों गए? क्योंकि उनको ये प्रमोट करा गया कि आप इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करो, लेकिन इंटरनेशनल अकाउंटिंग एग्जैक्ट नहीं, लेकिन काफी कुछ इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की तरह ही हमने फॉलो करे और उसको हम बुलाते इंड एएस, इंड एएस के नाम से बुलाते। तो इन कंपनीज को, रिलायंस जो बड़ी बड़ी कंपनीज उनको इंड एएस एप्लीकेबल होता है, और वो इंड एएस वो फॉलो नहीं, सॉरी वो नॉर्मल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं करते, वो इंड एएस ही फॉलो करते, इंड एएस ही फॉलो करते। और एक बार एप्लीकेबल हो गया तो हर साल के लिए एप्लीकेबल हो गया, फिर उस पलट के नहीं देखना नॉर्मल एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। एक बार ये आ गया तो एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को पलट के नहीं देखना आपको, आपको फिर इंड एएस ही कंपनी को करना रहेगा। तो फिर वो लोग इंड एएस फॉलो करते हैं वो कंपनी। तो इंड एएस जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की ऑलमोस्ट कॉपी, जहां थोड़े थोड़े डिफरेंसेस उसको हमने वहां पे डिफरेंसेस करे। मगर हमारे सिलेबस का पार्ट जो है ये आप लोगों को सीए फाइनल में इंड एएस एफआर जो सब्जेक्ट होता है अकाउंट्स का वहां पर है, ये इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी फाइनल में आपको है एक, और आपको ये जो एग्जिस्टिंग अकाउंट, ये इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ये आप ये जो है और ये इंड एएस, ये लगभग सेम, इसमें कुछ ही डिफरेंसेस है, कुछ ही डिफरेंसेस है इन दोनों, मगर आपके इंटर लेवल का सिलेबस ये existing account, I am very happy to say that कि मैंने ये एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब सीए कर रहा था, जब मैंने पढ़ा था वहां पहले सीए फाइनल में होता था, फिर ये इंड एएस की एग्जामिनेशन सीए इंस्टीट्यूट कंडक्ट कराती है मेंबर्स के लिए, जो चार्टेड अकाउंटेंट है उनके लिए, फिर ये इंड एएस की एग्जामिनेशन क्रैक किया, और I am very happy to say जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग लंदन बेस्ड जो इंस्टीट्यूट एसीसीए है वो कंडक्ट करती है सिर्फ आईएफआरएस पे एग्जामिनेशन, फिर वो आईएफआरएस के एग्जामिनेशन भी मैंने क्रैक किया। तो I am happy to say that के सारे तीनों चीजें के एग्जाम जो होती है किया। लेकिन आप लोगों के सिलेबस में सिर्फ क्या है बच्चों, ये एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। तो हम लोग को पढ़ना क्या है, हम लोग को एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ना है। और जैसे कि हमने यहाँ पे डिस्कस करे, कुछ आपके रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स रहेंगे, कुछ आप लोगों के एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स रहेंगे, कुछ आप लोगों के लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, कुछ आपके डिस्क्लोजर बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, कुछ कंसोलिडेट से रिलेटेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, और उसके बाद आप लोगों के कुछ आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो इंपैक्ट करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट, अपन उसके बारे में बात करेंगे। और यहाँ पे यहाँ पे कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके गवर्नमेंट अदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जैसे गवर्नमेंट ग्रांट उसमें आता है, अमलगमेशन ऑफ कंपनी। तो ये हमने देखे कि हमको पढ़ना क्या है, सिलेबस क्या है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का, वो हमने समझे सिलेबस क्या है, ठीक है। अभी तो मैंने आपसे कुछ भी नहीं कहा, अब कुछ छोटी छोटी बेसिक बेसिक चीजें अपने को करना रहेगा। लेकिन अब आपका ब्रेक है टेन मिनट्स का, और टेन मिनट्स बाद हम लोग मिलेंगे और आगे हम बहुत ही बेसिक से शुरू करेंगे कि ये गैप करके एक टर्म होता है, what is generally accepted accounting principle क्या होता है, क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के, के बेनिफिट्स होते हैं, बेसिक चीजें हम लोग पढ़ेंगे आज, ठीक है। वो now break for ten minutes, और टेन मिनट्स का ब्रेक, एग्जैक्ट टेन मिनट बाद फिर हमारी क्लास रिज्यूम करेंगे और फिर हम आगे का कंटिन्यू करेंगे।
हेलो ऑल ऑफ यू, तो शुरू करा जाए। अब आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, एक बार फिर से बता देंगे सारी चीजें प्रॉपर है। अगर कोई डाउट होगा तो जो लाइव देख रहे स्टूडेंट वो यहाँ पे डाउट पूछ सकते हैं। Okay okay, now we all know that कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो हम लोगों के हैं कि किस तरीके से हम लोग को आगे पढ़ना है, लेकिन जो हम लोगों का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है भी, इस पे आने के पहले हम लोग अभी किसके बारे में बात करें, first chapter that is introduction to accounting standard. तो कोई भी चीज अभी रटने की कोशिश मत करना, हर चीज को आपको क्या करना है, समझना रहेगा। सो ये रहा हमारा इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो हमने शुरू करे। अब मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया और इस चीज को भी याद नहीं करना आपने, इस चीज को भी याद नहीं करना, इस चीज को भी आपको सिर्फ एक कहानी की तरह सुनना है। ओके, अब जो मैं यहाँ पे ये पेज नंबर थ्री है, मतलब पेज नंबर, ओके कोई डाउट नहीं, ओके ये पेज नंबर थ्री है, तो ये आपके बुक में ये ब्लैंक पेज दिया हुआ है। अब आप वहां पे लिखेंगे, ठीक है, बुक में लिखना, याद रखना। तो नोटबुक में सिर्फ आपको क्वेश्चन सॉल्व करना और कुछ नहीं करना। जो नोटबुक आज आप परचेज करने को कहा ना मैंने आपसे, उसमें आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको उसमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना रहेगा, ठीक है, और कुछ नहीं करना। तो सिर्फ क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना रहेगा जो मैं क्लास में। अदरवाइज जो भी चीज लिखा रहा हूँ आपको, जो बुक बीबी वर्चुअल से आई है तो उस बीबी वर्चुअल में जो आपको प्रॉपर पेजेस दिए हुए, कहाँ पे कितना स्पेस लगेगा मुझे आइडिया है, उस तरीके से आप लिखेंगे। तो अगर आपके पास अभी बुक नहीं पहुंचे, डोंट वरी, इसका पीडीएफ गूगल ड्राइव पे शेयर करा हुआ है। सो नाउ द पेज नंबर थ्री पे जैसा हो सकता है आपका थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाए, लेकिन लगभग ऐसा कोशिश करें कि साथ साथ में हम लोग चलते जाए, ठीक है। अब आते हैं हम लोग, कुछ चीजें आप ख्याल रखें कि मैं लिख रहा हूं पहले और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करते जाऊंगा। सो जनरली generally accepted accounting principles, जिसे हम गैप कहते हैं। मैं पहले लिख लूं और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। ओके, पहले मैं लिख लूं फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। तो generally accepted accounting principles, so आपको भी लिखना है चीज ना, आपको भी लिखना रहेगा, आपको भी लिखना रहेगा। ओके, अब आप लिखेंगे जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, जिसे हम गैप कहते हैं। GAAP refer to a common set of, refer to a common set of accounting principles, standards, इसको लिखना है आपको, and procedures that business reporting, that business reporting entity entity must follow when it prepares, when it prepares, prepares and presents, presents its financial statement. GAAP is a combination of authoritative standards, standards and the commonly and the commonly accepted ways of recording and reporting accounting information, accounting information at international level, level such authoritative, authoritative standards are known as international financial, international, international financial reporting standards, जिसको हम कहते हैं IFRS. Okay, IFRS at many places and in India we have, we have authoritative standards, standards named as accounting standards, accounting standards, that is AS, accounting standards, okay, and Indian accounting standards, जिसे हम कहते हैं इंडियस, जिसे हम कहते हैं इंडियस। ओके, इतना लिखे आपने, जिसे हम कहते हैं इंडियस। तो ये जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल क्या होता है इसको आप समझेंगे अच्छे से। Generally accepted accounting principle refer to a common set of, common set of accounting ये कुछ कॉमन चीजें जो accounting principle, standards and procedure, तीन चीज के बारे में मैं आपसे कह रहा हूं। कुछ अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स है जो कि कॉमनली फॉलो करते हैं, for example historical cost concept, जिसको हम कॉस्ट पे हर चीज को लिखते हैं इनिशियली। स्टैंडर्ड्स, मैं अभी गैप के बारे में बात कर रहा हूं। What is GAAP? Generally accepted accounting principle. तो भाई कुछ प्रिंसिपल्स है, कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं और कुछ प्रोसीजर्स होते हैं जिनको हम फॉलो करते हैं। स्टैंडर्ड्स मतलब जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, इन सबको मिला के जो हम कहते हैं उसे हम कहते हैं गैप। तो हर कंट्री के अपने गैप है, कुछ अपने प्रिंसिपल्स है, अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है। जैसे हमारे कुछ प्रिंसिपल है, हमारे कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है। हमारे प्रिंसिपल हिस्टोरिकल कॉस्ट कंसेप्ट पे लिखो, कोई कंट्री बोलती है फेयर वैल्यू पे लिखो। हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है यहाँ पे, कोई दूसरे कंट्री के अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। तो गैप एक इसका कॉम्बिनेशन है। तो GAAP, generally accepted accounting principle, refer to a common set of accounting principle, standards and procedure that business reporting entity must follow when it prepares and present its financial statement. So GAAP is a combination. GAAP क्या है? GAAP is a combination. Combination of what? Authoritative standard, मतलब ये accounting standard. Accounting authoritative standard and commonly accepted ways of what? Recording and reporting accounting information. तो इस इंफॉर्मेशन को लिखने के तरीके को, इसके जो प्रिंसिपल, इसकी जो प्रोसीजर्स है और वो जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ये सबको मिलाकर हम कहते हैं गैप। हर कंट्री के अपने गैप है, यूएस गैप होता है, यूके गैप, इंडियन गैप, ओके, हर कंट्री के अपने गैप होते हैं। So at international level such authority standard, international level पे उन स्टैंडर्ड्स को किस नाम से बुलाते, are known as international financial reporting standard, IFRS. At many places and in India we have authority standards. अपने इंडिया में दो तरह के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, कौन से? नेम्ड एज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, जो एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आपका सिलेबस है इंटर में, and Ind AS, Indian accounting standard, Ind AS के नाम से बुलाते हैं, जो आपके सीए फाइनल का सिलेबस है। तो जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल एक आपका कॉम्बिनेशन होता है। तो जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल अगर मैं यहाँ पे समझाने के लिए कहूँ बेटे, समझाने के लिए अगर मैं कहूँ ये क्या चीज है, तो ये एक आपका जो गैप होता है, तो ये जो आपका, ये सपोज ये सर्कल है और इस सर्कल में आपके प्रिंसिपल्स, ओके, इसमें फिर आपके स्टैंडर्ड्स, प्रोसीजर्स, ये सब मिला के बनता है आपका गैप, ये बनता है गैप। तो उसमें प्रिंसिपल्स है, प्रोसीजर्स है, है ना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, तो उसको मिला के हम कहते हैं गैप।
और अपने जैसे अपने प्रिंसिपल हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट हो गया, अपनी कोई प्रोसीजर है, वो अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, तो सारी चीजें मिला के हम उसको क्या कहते हैं, गैप। तो हर कंट्री के अपने गैप होते हैं। अब हम डिस्कस कर रहे हैं कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होता है। भाई ये गैप समझ गया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ये गैप का एक हिस्सा है, एक गैप का एक हिस्सा है। तो अब अपन आते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे। तो अब उसके नीचे अब आप लिखोगे यहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वहां पे आप लिखेंगे, हेडिंग देंगे अकाउंटिंग, ओके, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। तो सेकेंड अब हेडिंग में रेडिंग में लिखते जाना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। ओके, तो गैप आपको समझ में आया क्या चीज है, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, उसमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी आया। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या है, आप लिखेंगे वहां पे अकाउंटिंग, तो पॉइंट वाइज लिख लेंगे। Okay, accounting, yes, accounting standard is a selected set of accounting principles, accounting policies or broad guidelines. और आप वन नंबर आउटर कॉलम पे भी देख सक-, दे सकते हैं यहाँ पे, ये आउटर कॉलम पे मैं लिख रहा हूँ वन। ओके ओके, ये आउटर कॉलम पे मैंने लिखा हुआ है। ओके, अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। So accounting standard is a selected set of accounting policies or broad guidelines, broad guidelines regarding, regarding the principle and methods to be chosen out of several alternatives on a particular issue.
on a particular issue. So accounting standard क्या है? Certain set of accounting policy or broad guidelines regarding the principal method to be chosen out of several alternatives on a particular issue. भाई बहुत से ऑल्टरनेटिव्स, उसमें से कौन सा चूज करो सिखाओ, मुझे नहीं पता था। अब आप फाउंडेशन लेवल से तो यू नो इट बेसिक की इन्वेंट्री के बारे में हमें नहीं पता था कि इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कैसे करना है, तो कॉस्ट कैसे निकालू, कैसे कैलकुलेट करूं, फीफो से करूं कि वेटेड एवरेज। वो तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 आया और उसने हमें सिखाया कि selected set of policy broad guidelines उसने दिया कि कैसे आप चूज करो जब आपके सेवरल ऑल्टरनेटिव्स है। अच्छा, हमें नहीं पता था कि डेप्रिसिएशन में डब्ल्यूडीवी मेथड है, एसएलएम मेथड है, बहुत सी मेथड है, कौन सी मेथड चूज करो, ये मेथड कैसे, इसका कैलकुलेशन कैसे था, किसने सिखाया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 आया और उसने हमको सिखाया कि इस तरीके से आपको करना रहेगा। अब जब ये स्टैंडर्ड्स बनाते तो आगे आप देखोगे वैसे इसमें जब ये स्टैंडर्ड्स बनाए जाते बेटा तो इसको बहुत ध्यान रखा जाता है कि लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं होना चाहिए। मैंने सेकेंड ये पॉइंट नंबर 2 लिखा, लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट होना नहीं चाहिए। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं होगा। अगर कभी लॉ से कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लॉ नहीं है तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कुछ और बात करता है, वो कैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू करें तो उसकी एक प्रोसेस, उसके बारे में बात करेंगे अपन, कल आएगा वो। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो उसकी, अब आपने अगर कभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लॉ में कॉन्ट्राडिक्ट हो गया तो लॉ ऊपर है, कानून ऊपर है। लिखो अब आगे आप, standards conform to applicable to applicable laws, customs, customs, okay, and business environment. तो हम इस चीज का ख्याल रखते कि जब कोई भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना जाता है कि हम किस चीज का ख्याल रखते हैं कि भाई यहाँ पे जो वहां का कस्टम है, जो लॉ है, उसको ध्यान में रखते हुए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाए जाते हैं, उसको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करते। ऐसा नहीं होगा कि हमने कभी बोले कि नहीं नहीं ये, ये मत करो और लॉ बोलता है कि वो करो, कॉन्ट्राडिक्शन नहीं होने देते। ओके, अब यहाँ पे मगर ये भी एक चीज है, जब आपको डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स मिल रहे, डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स जब आपको मिल रहे हैं बेटा, तो जब आपको डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स मिले कि आप ये भी कर सकते हो और ये भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल उसने कहा कि आपको इन्वेंट्री वैल्यूएशन फीफो भी फॉलो कर सकते हो, वेटेड एवरेज भी कर सकते हो, डेप्रिसिएशन में डब्ल्यूडीवी भी कर सकते हो, एसएलएम भी कर सकते हो। ऑल्टरनेटिव वो दे रहा है, कैसे चूज करना बता रहा है। इसीलिए अकाउंटिंग जो रहते हैं हमारे, वो अकाउंटिंग पॉलिसी आपकी यूनिवर्सल नहीं रहती कि सब एक जैसे ही रहेंगे। आपको जब ऑप्शन दिए तो सब अपने अपने ऑप्शन चूज करेंगे, मैं मेरे हिसाब से ऑप्शन चूज करूंगा, आप अपने हिसाब से करोगे। तो ये यूनिवर्सल एप्लीकेबल नहीं होते कि एक जैसा ही सबको करना पड़ेगा। ऑल्टरनेटिव दिए तो ऑप्शन आपने दिए तो अलग अलग वो हो सकता है। मैं फीफो बोल रहा हूं, आप वेटेड एवरेज मेथड बोल सकते हो। सब आप लिखेंगे hence there is no universally acceptable, और ये ऐसा नहीं है हर कंट्री के अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, तो हर कंट्री के अपने अपने account, universal you can not say कि एक ये मैंने बोला सबको करना। Hence there is no universal acceptable set of standards. Hence even, right down, even standard on same issue allows more than one accounting policy, one accounting policy to be followed, more than one accounting policy to be followed. समझ में आई चीज आपको? तो आपके पास एक अकाउंटिंग पॉलिसी से ज्यादा फॉलो करने की भी ऑप्शन देता है एएस। अब आपको तो एएस टेन आप फाउंडेशन लेवल पर पढ़े, इसलिए वही एएस के एग्जांपल्स दे रहा हूं मैं आपको। एएस टेन आपका प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, तो वो तो हमको ऑप्शन दे रहे हैं ना वहां पे कि W D V S L M, तो फिर आप यूनिवर्सल नहीं बोल सकते, सबको एक जैसा ही एप्लीकेबल रहेगा। ओके, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या है? ये सर्टेन आपके कुछ पॉलिसीज और गाइडलाइंस है रिगार्डिंग द प्रिंसिपल मेथड जो कि हमको चूज करना है, जो बहुत से ऑल्टरनेटिव में से चूज करना है। लेकिन हमने देखे कि गैप क्या चीज होती है कि हमारे प्रिंसिपल है, प्रोसीजर है, स्टैंडर्ड्स है। स्टैंडर्ड्स क्या है? सर्टेन रूल्स है, ये आपके गाइडलाइंस है जो कि आपको डिफरेंट ऑल्टरनेटिव में चूज करना सिखाता है। लेकिन ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बात किसके बारे में करते हैं, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बात किसके बारे में करते? अब आप वहां पे लिखेंगे इसके बाद accounting standards, accounting standards deal, accounting standards deals with the following aspect.
मतलब कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की अगर हम लोग बात करें तो कोई एस किसके बारे में बात करता हूं, कोई अकाउंटिंग, कोई भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो किसी ना किसी के बारे में तो बात करता हूं। तो ऐसी चार जगह है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, उसमें से कोई एक या उससे ज्यादा के बारे में बात करता है। अब आप लिखेंगे वहां पे accounting standards, okay, accounting standards generally cover one or more of the following four things related या of the following four things. कौन सी? पहली, फर्स्ट मैं वहां पे लिख रहा हूं कि पहली चीज जो बात करता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, पहला आपका वो बात करता है आपका फर्स्ट, फर्स्ट पॉइंट मैंने वहां पे लिखा, okay, first recognition. What do mean by recognition? Accounting standard बात हो सकता है कि वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रिकग्निशन की बात करता है। रिकग्निशन का मतलब क्या? What do mean by recognition? Recognition का मतलब कि भाई आप उसको कब बुक्स ऑफ अकाउंट में कोई चीज को लिखो। मुझे नहीं पता था कि रेवेन्यू को कब रिकग्नाइज करूं, कब बुक्स ऑफ अकाउंट में रेवेन्यू को लिखना चाहिए। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 9 आता है और वो सिखाते हैं कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कब आपको लिखना चाहिए, कब लिखना है। एस 10 बताते हैं कि प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को कब रिकग्नाइज करना है, कब बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखना चाहिए। तो अब आप यहां पे लिखेंगे how and when to recognize, or you can say when to record, when to recognize the relevant item, the relevant item, it can provide, it can provide more than one alternative also, whether, okay, just more than one alternative also. तो ये क्या कहते हैं कि आपको ये बताते हैं कि रिकग्नाइज कब करना, how and when to recognize the relevant item, मैं कब उसे बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखूं मुझे नहीं पता। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको सिखा सकता है, कभी-कभी दो ट्रीटमेंट होता है, ऐसा भी कर सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं, आप सीखोगे आगे इस। लेकिन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रिकग्निशन के बारे में बात कर सकते हैं कि एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब हम आगे पढ़ेंगे, अभी तो ये हमने शुरू भी नहीं करे, तो जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आगे पढ़ेंगे तो वो हमको सिखाएगा कि कब मैंने उस आइटम को रिकग्नाइज करना चाहिए, कब मैंने बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखना चाहिए, वो हमको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो सकता है कि सिखाए रिकग्नाइज करना।
एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमको मेजरमेंट भी सिखा सकता है। सेकेंड पॉइंट मैं अब यहां पे लिख रहा हूं मेजरमेंट। तो एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो सकता है कि मेजरमेंट के बारे में बात कर, कि कब मैं उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखूं, कब मैं उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में, सॉरी रिकग्निशन मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट के मेजरमेंट का मतलब होता है कि किस कीमत पे लिखूं। इन्वेंट्री लिखना तो इन्वेंट्री की कॉस्ट क्या, बहुत सी चीजें होती है इन्वेंट्री, आप सीखेंगे एस टू में, आपने थोड़ा फाउंडेशन लेवल पे भी पढ़ो कि एक इन्वेंट्री की कॉस्ट में क्या क्या आना चाहिए, property plant and equipment fixed asset की कॉस्ट में क्या क्या आना चाहिए, वो एएस टेन सिखाता है। तो दैट इज मेजरमेंट। तो हो सकता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको रिकग्निशन के बारे में बात करे कि कब कोई आइटम को बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखना चाहिए। वो हो सकता है कि मेजरमेंट के बारे में बात करें, किस कीमत पे लिखना चाहिए, किस कीमत पे लिखना चाहिए। So how to measure, how to measure the particular item, particular item, what to include, what to include, what not to include, not to include in the valuation. हमें नहीं पता था कि उसकी कॉस्ट में क्या क्या आना चाहिए। जब आगे चल के पढ़ेंगे हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टेन, एग्जांपल दे रहा हूं, एस टेन जब पढ़ेंगे तो आप लोग वहां पे सीखेंगे कि सर इसमें क्या क्या आना चाहिए था, इसकी कॉस्ट में क्या आना चाहिए। कोई प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट मैं खरीद के लाता हूं एग्जाम्पल, तो वो मैंने फिक्स एसेट कोई खरीद के लाया, उसकी कॉस्ट में क्या क्या इंक्लूड करूं। आप बोलेंगे सर बड़ा आसान है, उसकी कॉस्ट में ले लो जितने में आपने खरीदा। अरे नहीं नहीं, इतना आसान नहीं है, मैंने तो खरीदा था वहां पे उसको शोरूम से, लेकिन वो शोरूम से आया कोई, उसने वो मेरे फॉर एग्जाम्पल अपने कोई एसी खरीदे, एयर कंडीशन खरीदे, अब वो एयर कंडीशन लेके आया घर पे, तो मैंने भाई फ्रेट का पैसा दिया। उसके बाद अब एयर कंडीशन रखा हुआ है, अब एयर कंडीशन मैंने बोला रखे रहने से काम नहीं होगा, उसको इंस्टॉल कराना पड़ेगा, तो उसको इंस्टॉलेशन कराए। तो जब आपने उसको इंस्टॉलेशन कराए तो इंस्टॉलेशन के ऊपर कुछ खर्चा आया, तो क्या इन खर्चों को भी इन्वेंट, क्या इन खर्चों को भी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट और आप इसको फिक्स एसेट की कॉस्ट में क्या इंक्लूड करना चाहिए, वो मुझको एस टेन सिखाता है। इन्वेंट्री इतना आसान नहीं कि सर हमने इन्वेंट्री जितने में खरीदे उतने में लिख लो, नहीं नहीं, उसमें भी कई चीजें आपको इंक्लूड करना होता है, ठीक है। तो कौन सी चीज इंक्लूड करना है नहीं करना है, दैट इज मेजरमेंट, वो भी हमको कौन सिखाता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो कोई एएस रिकग्निशन के बारे में बात कर सकता है, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके बारे में बात कर सकता है, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके बात, बात कर सकता है आपको कि आप रिकग्निशन मेजरमेंट के बारे में कि उसकी कॉस्ट में क्या आना चाहिए और क्या आना नहीं चाहिए। तीसरी चीज जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपकी बात कर सकता है, कौन सी है तीसरी चीज? तीसरी चीज अब आप वहां पे लिखेंगे, ओके, थर्ड चीज, एक सेकेंड, यस, थर्ड चीज जो आपकी एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो बात कर सकता है दैट इज प्रेजेंटेशन। अच्छा, तो अकाउंटिंग, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड प्रेजेंटेशन के बारे में भी बात करता है कि हाँ हाँ हो सकता है कि कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, आगे आप सीखेंगे एक एक करके, हो सकता है कि कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके बारे में बात कर रहा है बेटा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बात कर रहा है प्रेजेंटेशन के बारे में कि कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिखाना है, कैसे शो करना है। यू नो ईपीएस एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 20 आपको मैं सिखाऊंगा, उसने बताया ईपीएस कैसे on the face of PNL account, ऐसा कहता है वो कि पीएनएल अकाउंट के फेस पे दिखना चाहिए ईपीएस, मतलब पीएनएल अकाउंट में दिखना चाहिए। तो वो ये भी सिखाता है कि आपको एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फिफ्थ है आपका नेट प्रॉफिट प्रायर पीरियड आइटम है, यो उसमें आप सीखोगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फिफ्थ में कि किस तरीके से आप लोगों को लिखना, प्रेजेंट करना उन आइटम्स को पीएनएल अकाउंट पे। तो वो सिखाता है अकाउंट प्रेजेंटेशन कैसा आपका होना चाहिए। So presentation, presentation of these transactions, presentation of these transactions and events in the financial statement, in the financial statement in a manner, in a manner that is meaningful, that is meaningful and understandable to the reader. वो इस तरीके से आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बताना चाहिए कि यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है उनको समझे कि क्या कह रहा है। और प्रेजेंटेशन के बारे में भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बताता है आपको, आप देखेंगे आगे कि वो बताता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके बारे में आपसे वो प्रेजेंट किस तरीके से आपको आइटम करना है। और आखिरी चीज जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बात कर सकता है आपकी, दैट इज फोर्थ, मैं यहां पे लिख रहा हूं फोर्थ, दैट इज डिस्क्लोजर। डिस्क्लोजर तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर के बारे में आपको जो नोट्स टू अकाउंट में आप बताते इंफॉर्मेशन, तो द इन प्रेजेंटेशन और डिस्क्लोजर, प्रेजेंटेशन जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कैसा प्रेजेंट है दैट इज प्रेजेंटेशन, डिस्क्लोजर मतलब नोट्स टू अकाउंट में इसको बताना। So the disclosure, the information to be disclosed, the information to be disclosed in the annual financial statement, financial statement regarding that area, Regarding that area. Okay, तो अब हो सकता है कि कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके बारे में बात कर रहा है, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपसे बात कर रहा है, किसके बारे में बात कर रहा है वो, कि आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट को आप डिस्क्लोज कौन कौन सा आइटम। तो हमने क्या चीज देखी कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं हमारे, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हम लोग ने जो अभी डिस्कस करे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो सकते हैं कि कोई रेवेन्यू बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो जो एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो, कोई लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो सकते हैं, और हम इसी हम ग्रुप वाइज हम उसको आगे पढ़ेंगे। कोई presentation disclosure based accounting standard है, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे जो कंसोलिडेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में बात करता है, कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऐसे जो इंपैक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के इंपैक्ट करे उसके बारे में, और उसके बाद यहाँ पे एक कुछ accounting standard other accounting standard जैसे एक गवर्नमेंट ग्रांट एक एग्जांपल का। तो अलग अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अलग अलग के बारे में बात करता है, लेकिन जो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है बेटा ये ग्रुप वाइज अलग अलग चीजों के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड या आपका कि रिकग्नाइज के बारे में बोलेगा कैसे बुक्स ऑफ अकाउंट में लिखो, या वो हो सकता है कि बात कर रहा है कि आपका मेजरमेंट में किस कीमत पे लिखना है वो बात कर सकता है, या हो सकता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बात कर रहा है आप लोगों का कि प्रेजेंटेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कैसा होना चाहिए, वो आइटम वाइज आपने यहाँ पे देख रहे हो कि भाई लाइबिलिटी, एसेट, इनकम, एक्सपेंस, वो आइटम वाइज हो गया। लेकिन वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो आइटम के प्रेजेंटेशन के बारे में बात कर सकता है, वो आइटम के वो इनकम आपके एसेट, लाइबिलिटी, रेवेन्यू उसके प्रेजेंटेशन के बारे में बात कर सकता है, उसके मेजरमेंट के बारे में बात कर सकता है, उसके आपके रिकग्निशन के बारे में बात कर सकता है, उसके आपके डिस्क्लोजर के बारे में बात कर सकता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो जब आगे हम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ेंगे तो वहां पर इस चीज के बारे में आएगा। फिर हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया बेटा कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है आप लोगों के, कि एक होता है कि एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है आप लोगों के जो आपकी सी इंटरमीडिएट का सिलेबस का हिस्सा है। एक होता है इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो कि आप लोगों के पहले फाइनल में, मगर आप आई मीन टू से यहाँ पे पहले इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कमेटी थी वो इश्यू करती थी, फिर बोर्ड आया, फिर वो इश्यू कर आईएफआरएस नाम दी, उसको हमने अडॉप्ट नहीं करे पूरा, हमने उसको कन्वर्जेंस वाला ऑप्शन चूज करे जो हमारे लिए बेहतर था हमने करे, जो चीज हम एग्री नहीं करते तो उसको हमने अडॉप्ट नहीं करे, तो इंडेक्स दैट वो हमारे सीए फाइनल का सिलेबस है। तो what is generally accepted accounting principle? Generally accepted accounting principle आपका होता है कि जो कॉमन आपके कुछ सेट ऑफ अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स है, स्टैंडर्ड्स और प्रोसीजर, वो सबको मिला के गैप कहते हैं। हर कंट्री के अपने अलग अलग गैप होते हैं। तो और इंटरनेशनली इस स्टैंडर्ड्स को इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड कहते हैं, और हमारे इंडिया में जो स्टैंडर्ड्स है वो हमारे है नॉर्मल एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और इंडियस। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं? जो कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं कि कुछ आपके पास चूज करने आपको सिखाते हैं जब आपके डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके बारे में बात कर सकता है? हो सकता है वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बात कर रहा है, किसके बारे में बात कर रहा है? रिकग्निशन के बारे में बात कर रहा है। हो सकता है वो किसके बारे में बात कर रहा है? मेजरमेंट के बारे में बात कर सकता है। ये हो सकता है किसके बारे में बात कर रहा है? प्रेजेंटेशन के बारे में बात कर रहा है, या हो सकता है किसके बारे में बात कर रहा है? डिस्क्लोजर के बारे में बात कर सकता है।
तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इस तरीके की आपसे बात कर वो कर सकता है। आज पहला दिन है तो थोड़ा सा मैं क्लास जल्दी आज आपको छोड़ो, बहुत हैवी ना हो, और आपके लिए ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है बहुत आराम से बेसिक एक एक चीज आपको एक्सप-, अभी एस शुरू ही नहीं करें हम लोग, एस शुरू होगा दो दिन बाद, है ना, दो दिन बाद शुरू होगा ये। तो दो दिन तो अपने को उसके बेसिक बैकग्राउंड के बारे में ही बात करना है कि क्या होता है, क्या इसकी प्रोसेस है। जैसे कल हम लोग बात करेंगे, कल क्या बात करेंगे कि अकाउंटिंग प्रोसेस के कुछ एडवांटेजेस क्या है, फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की प्रोसेस क्या होती है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग कि एस बनता कैसे है ना, एस कैसे बनता है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनता कैसे, उसके बारे में हम लोग कल बात करेंगे कि किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की कोई कंपनी में फॉलो करना। एज अ ऑडिटर, आप सीए, अभी तो आप अकाउंटिंग सीख रहे हो, तो आप जब सीए बन जाओगे तो आप अकाउंटिंग नहीं करोगे, फिर तो आप ऑडिट करोगे, चेक करोगे आप, तो फिर ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, क्या प्रोसेस होती है, क्या ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो एग्जि-, भाई एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हम पढ़ रहे हैं, इंडियस नहीं है आपके सिलेबस में, लेकिन जो एग्जिस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है क्या हर एंटिटी को एप्लीकेबल होता है? आपके घर के पास जो किराना की शॉप होगी क्या उसको भी एप्लीकेबल हम लोगों उसको है क्या? कोई बड़ा बिजनेस होंगे आपके शहर में, सोचो कोई बड़ा बिजनेस किसी का, उसको किस किस को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल, क्या सबको होता है? अच्छा किसी को होता है तो क्या पूरे के पूरे जो एग्जिस्टिंग 27 इफेक्टिव अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या वो पूरे के पूरे एप्लीकेबल किसी को हो जाते हैं क्या? वो सारी चीजें छोटी छोटी बातें हम लोग करेंगे। जैसे कि क्या सर कोई Non-profit ऑर्गेनाइजेशन है तो क्या उनको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता है क्या? वो सारी चीजों के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। और एप्लीकेबिलिटी क्या पूरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसी को एप्लीकेबल हो जाते हैं क्या, कितने होते हैं कितने नहीं होते, कुछ एग्जम्पशंस भी इसमें मिलते हैं क्या, कुछ माफी रहती है कि हाँ ये मत फॉलो करो। तो सारी चीजों के बारे में हम एक दो दिन, आज तो पहला ही दिन था, अभी दो दिन बाद अपन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे आएंगे। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आपको शुरू करो दो, पहले बैकग्राउंड ही समझना अपने को कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता क्या, उसको अच्छे से समझेंगे, एक एक पॉइंट समझेंगे। इसके ऊपर फिर मैं आपको क्वेश्चंस भी कराऊंगा, इसके ऊपर क्वेश्चंस कराऊंगा, फिर एमसीक्यूज है वो कराऊंगा, और उसके बाद स्टेप बाय स्टेप आगे जाएंगे। ठान के रख लो कि भाई 90 प्लस अपने को लाना है और अपने दिमाग से निकाल देना, बस एक चीज करना पड़ेगा, स्ट्रगल, मेहनत, उससे पीछे मत हटना। सुबह 7 बजे क्लास है तो अपने को उठना है, कोई ऑप्शन नहीं है, जिद्दी होना पड़ेगा, जिद्दी होना पड़ेगा। तो आपको जिद होना चाहिए नहीं यार अपने को सुबह सुबह क्लास है, अब माइंड फ्रेश रहता है, सुबह सुबह उठना है, क्लास करना है। जो गूगल ड्राइव वाले देख रहे हैं, उसमें आप में भी डिसिप्लिन है, जब भी आपने टाइम सेट करे लेक्चर देखने का तो आपको प्रॉपर उस टाइम पे देखना है, बैकलॉग नहीं रखना। तो आपने उसको आपको करना रहेगा कि प्रॉपर आप करते गए कि एक आपने शेड्यूल बनाया कि रोज हमको एक लेक्चर देखना तो आपको एक लेक्चर देखना रहेगा। जो आज फर्स्ट डे था, जो पढ़ा है सिर्फ आपको उतना पढ़ना है, होमवर्क आपको प्रॉपर करना रहेगा। आज तो होमवर्क नहीं मिला, कल से होमवर्क भी मिलना आपको शुरू होगा। तो जो मैं कह रहा हूं उसको आपको करना है, और अपने दिमाग से ये सब निकालो। सर मैं तो एवरेज स्टूडेंट था, मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, मेरे को तो अरे ये सब कुछ नहीं होता।
आपने अभी तक क्या करे भूल जाओ उसको, अपने को मेहनत बहुत करना है, मेहनत बहुत करना है। और मैं आपसे अगले पांच से छह महीने खूब मेहनत कराऊंगा और बहुत ही अच्छे से एडवांस अकाउंटिंग में पढ़ेंगे। और मुझसे कनेक्ट करना एज ए फैकल्टी और स्टूडेंट, आपको मुझसे कनेक्ट करना बहुत आसान है, बहुत आसान है, ठीक है। लाइव में तो बच्चे यहाँ पे लाइव अपने डाउट्स पूछ लेते, अभी कह रहे सर कोई डाउट नहीं है, समझ में ही सारी चीजें। लेकिन अगर आपको कभी डाउट लाइव वाले पूछ सकते, जो गूगल ड्राइव वाले देख रहे हैं उनके मैं जूम सेशन भी उनके लिए कंडक्ट करूंगा। आपको मेरा एक व्हाट्सएप नंबर भी मिलता है, आप उससे मुझे कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकते। ओके, आगे हम लोग टेस्ट भी मैं हम लोग लेते जाएंगे और स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। बहुत सिंपल है, target, your target should be ninety plus. आप जहां पढ़ते हो वहां पर आप लिख दो, जहां पढ़ते हो ना वहां पर लिख दो कि जहां पे लिख देना आज वहां पे ninety plus in advance account, ये टारगेट लेके चलो। और आराम से एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप में आपको कराते हुए ध्यान से बस आपको मेरी बात सुनना है। तो जो मटेरियल आपको प्रोवाइड करा, ट्रस्ट मी, उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। ये जो आपको मटेरियल प्रोवाइड करा इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हर चीज उसमें मैं आपको लिखा के दूंगा, उसमें आपको चार्ट बने हुए वहां पे, ओके, उसमें आपको इलस्ट्रेशन आगे इलस्ट्रेशन इस तरीके के आएंगे, उसमें भी स्पेस दिया आपको, मैं यहां लिखूंगा आपको भी लिखना रहेगा। तो आज का सेशन हम लोग यहाँ पे खत्म करते, कल हम लोग फिर मिलेंगे। और मेहनत कर, आज नोटबुक लेकर आ जाओ, फर्स्ट डे था बहुत इसलिए लिखा है नहीं, नोटबुक लेकर आ जाओ। और जो क्लास में लिखा ना ये देखो, याद रखना ये डे वन, मगर ये डे वन वाली ये पीडीएफ मैं आपसे शेयर कर दूंगा क्लास के बाद ही गूगल ड्राइव पे आपको मिल जाएंगी। और जो मैं बुक में लिखता हूँ, जो बुक में लिखता हूँ वो आपको बुक में लिखना रहेगा, ठीक है। तो फर्स्ट चैप्टर भी किसी के पास बुक नहीं है तो first introduction to accounting standard मैं आज शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो फर्स्ट चैप्टर की भी पीडीएफ शेयर कर देंगे, गूगल ड्राइव पे आपको मिल जाएंगी। और जो डे वाइज तो आपको नोट्स मिलेंगे, मेरे हैंड रिटन नोट्स जो क्लास के क्वेश्चन सॉल्व करूंगा उसके, कभी क्लास में कोई क्वेश्चन पीछे रह गए, कुछ हो गया तो वो भी दे देते कि बच्चे को कभी रेफर कर तो वहां से रेफर कर सकता है। तो आज का यहाँ पे सेशन खत्म होता है। Take care, bye bye.